दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ancient History की सीरीज में। तो यहाँ पर हम अलग अलग डायनेस्टीज जो है उनके बारे में पढ़ रहे हैं। काफी जबरदस्त, काफी मजा आ रहा है अलग अलग डायनेस्टीज के बारे में पढ़कर, उनके जो राजा थे उनके बारे में पढ़कर, राजा किस तरीके से बड़े हुए, किस तरीके से उनका डिक्लाइन हुआ, उसके पीछे क्या कारण थे, ये सब जानकर। तो यहाँ पर हमने देखा था जो हरंग के डायनेस्टी उसके बारे में देखा, शिशुनागा डायनेस्टी के बारे में देखा, नंदा डायनेस्टी के बारे में देखा। अब नंदा डायनेस्टी के बाद हमें मौर्यन डायनेस्टी देखने को मिलते हैं, क्योंकि मौर्यन डायनेस्टी जो है उसने नंदा डायनेस्टी को उखाड़ कर फेंक दिया था और उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो यहाँ पर राजा बनता है। तो ये पूरी स्टोरी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। तो मौर्यन डायनेस्टी अगर आप देखोगे तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके पीछे कारण क्या है, क्योंकि मौर्यन डायनेस्टी ये उन डायनेस्टीज में से है जिन्होंने अखंड भारत पर राज किया है। चाणक्य का एक ड्रीम था ना अखंड भारत का, तो अखंड भारत जो है उस पर राज किया है मौर्यन डायनेस्टी ने। इसीलिए मौर्यन डायनेस्टी पर क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जा सकते हैं। तो डिटेल में काफी इंटरेस्टिंग तरीके से, मजेदार तरीके से हम यहाँ पर मौर्यन डायनेस्टी जो है उसे जानने की कोशिश करेंगे। मौर्यन डायनेस्टी का कार्यकाल अगर हम देखते हैं, जैसा मैं, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि कुछ किताबों में आपको अलग मिल सकता है, ये यहाँ पर आपको एग्जैक्ट पता रहने की कोई जरूरत नहीं है, है ना। तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक रेंज जो है वो पता रहना चाहिए कि कब से शुरुआत हुई होगी, मतलब एक क्रोनोलॉजी जो है वो आपको पता रहे। क्रोनोलॉजी समझिए, मौर्यन डायनेस्टी तीन सौ इक्कीस बीसी से लेकर एक सौ पचासी बीसी तक हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हो टेरिटोरियल एक्सटेंट, अरे बाप रे, मतलब आप सोचिए, आप सिर्फ देखिए किस तरीके का टेरिटोरियल एक्सटेंट जो है वो हमें मौर्यन डायनेस्टी का देखने को मिल रहा था। मतलब पूरा भारत यहाँ पर जो चंद्रगुप्त है उसके उसके पास, अशोका जो है उसके पास, मतलब समझ सकते हो क्या जबरदस्त तरीके का टेरिटोरियल एक्सटेंट यहाँ पर था। एक अखंड भारत यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा था। अब देखिए, शुरू करने से पहले आई ए एस का कंप्लीट पैकेज प्रीलिम्स मेंस आपको देखने को मिलेगा एमएम अकेडमी ऐप पर। आपको जीएस पेपर वन के
Art and culture, ancient history, medieval history, modern history, history after independence, geography, Indian society,
complete G S one, complete G S two
polity, governance, society, international relations, G S three, Indian economy, uh, environment, internal security, disaster management, science and technology, agriculture, G S four, ethics.
और उसी के साथ साथ बोनस कोर्सेज जो है India year book, answer writing course, personal guidance, mock test सभी आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैसे आपको डाउनलोड करना है। जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको साइन अप करना होगा। आप डेमो लेक्चर जो है हर सेक्शन में जाकर पहले दो लेक्चर जो है एज अ डेमो लेक्चर आप देख सकते हो। Then उसके बाद आप प्रोफाइल में जाओगे तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल जो है वो ऑप्शन नजर आएगा, उसमें आपको वेरियस प्लान दिखाई देंगे, तीन महीने के, छह महीने के और दो साल के कोर्स पर डिस्काउंट है। आपको प्लान परचेस करना है और कोर्सेज को एंजॉय करना है। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। अब देखिए, मौर्यन डायनेस्टी जो है वो इतनी इंपॉर्टेंट रहने की वजह से हम इतने भागों में उसे पढ़ने वाले हैं। जैसे कि डायनेस्टी जो है उसके बारे में हम जानेंगे, उसी के साथ साथ जो सोर्सेस है कहाँ कहाँ से हमें पता चलता है, क्योंकि सोर्सेस कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं और कई बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं अलग अलग वेरियस एग्जाम्स में।
उसी के साथ साथ जो राजा है और उनके जो कॉन्ट्रीब्यूशन रहे हैं, जो कंसोलिडेशन है एम्पायर का, टेरिटोरियल एक्सटेंट जो उनका फैला था, फिर उसके बाद political structure, social life, economic development, ये हो गए। उसके बाद सिग्निफिकेंस जो रहा है डायनेस्टी का, उसके बाद डायनेस्टी जो है डिक्लाइन क्यों हुई है, और बाकी अगर कोई फैक्ट्स देखने को मिलते हैं तो वो हम यहाँ पर जान लेंगे, जिससे कि किसी भी एग्जाम में अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आप इजीली उसका जवाब दे पाओ। तो मजेदार होने वाला है। चलिए डायनेस्टी के बारे में देखते हैं। देखिए, डायनेस्टी की शुरुआत चंद्रगुप्त मौर्य से होती है। चंद्रगुप्त मौर्य किसको हराकर राजा बनते हैं? धनानंद को हराकर। अब धनानंद की स्टोरी मैंने आपको कई बार बताई हुई है, काफी मतलब मुझे मेस्मराइज कर देती है स्टोरी। एक इंसान का जो संकल्प लेने की क्षमता है और उसके पीछे उसकी जिज्ञासा, उसके पीछे बढ़ते रहना, वो जो जोश देखने को मिलता है ये अद्भुत है यहाँ पर। क्योंकि जैसा मैंने आपको कहा था कि जो धनानंद है उसके सभा में जो चाणक्य है वो जाते हैं और वहां पर कुरूप बोलकर उसकी इंसल्ट जो है धनानंद के द्वारा कर दी जाती है। उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता है, ह्यूमिलिएट हो जाते हैं। इसीलिए वहां पर प्रतिज्ञा लेते हैं कि जब तक धनानंद को उसकी जगह से हटाना दूं, उसके पार से हटाना दूं, तब तक अपनी चोटी को गांठ नहीं बांधूंगा। सुनने में कितना कितना एक छोटी सी चीज लगती है कि चोटी को गांठ नहीं बांधना है, ठीक है, लेकिन वो उनके लिए कितनी बड़ी प्रतिज्ञा थी, कितनी बड़ी संकल्पना थी, जिससे उन्होंने अखंड भारत जो है उसका निर्माण किया। मतलब आप सोचिए कि इंसान में कितनी क्षमता होती है। आज भी अगर हम कोई प्रतिज्ञा लेते हैं तो इस तरीके से लेना चाहिए कि फिर उसके पीछे लग जाओ, भिड़ जाओ कि वो फिर पूरा हो ही जाए। तो खैर, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लास्ट रूलर जो है नंदा डायनेस्टी का, वो हमें धनानंद जो है वो देखने को मिलता है। धनानंद को एक ब्राह्मण की जरूरत थी जिससे कि उसका जो दाकेंद्र है, मतलब एक चैरिटी सेंटर था, उसे वो चला सके। तो उसके लिए चाणक्य जो है काफी स्कॉलर थे, ब्राह्मण भी थे और तक्षशिला यूनिवर्सिटी में अच्छा खासा वो पढ़ाते थे। अब वहां पर उन्होंने अप्लाई किया और इसीलिए धनानंद के जो कोर्ट है उसमें वो पहुंच गए। अब धनानंद जो है वो मतलब समझ लीजिए जो औरतें हैं, जो शराब है, उसमें पूरा धुत रहता था। शराब में धुत रहकर वो नाच गाने यही सब देखा करता था। इसलिए जो लोग थे वहां के वो काफी खफा थे, काफी खफा थे। मतलब जो पब्लिक है वो बिल्कुल उसको पसंद नहीं करती थी, वो चाहती थी कि भैया निकल जाए। काफी ऑपरेसिव नेचर जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता था, है ना। इसलिए वो चाहते थे कि इसका रूल जो है वो खत्म हो जाए, लोग बिल्कुल उससे खुश नहीं थे। और फिर वहां पर जब चाणक्य जाते हैं, उसके कोर्ट में जाते हैं, तो वहां पर धनानंद जो है उसकी इंसल्ट कर देता है चाणक्य की, कहता है एकदम अगली, क्योंकि जो चाणक्य है वो अच्छा अच्छे नहीं दिखते थे, उनका जो कुबड़ा है वो भी निकला हुआ था, ऐसा बोलते हैं। देखिए, क्योंकि कोई भी तथ्य, कोई भी सत्य एकदम पुष्टि से हम नहीं बोल सकते हैं, लेकिन कुछ कुछ टेक्स्ट में जानने को मिल रहा है कि उनका कुबड़ा जो निकला हुआ था कुरूप थे, और इसीलिए यहाँ पर धनानंद जो है उन्होंने अगली ब्राह्मण करके उनको संबोधित किया था, उनको बुलाया था, इंसल्ट की थी। और इससे जो चाणक्य है बिल्कुल खुश नहीं हुए, ह्यूमिलिएट हो गए, और इसीलिए उन्होंने प्रतिज्ञा ली कि जब तक इसे अपनी पावर से हटाना दूं अपनी चोटी को गांठ नहीं बांधूंगा। ये रिवेंज लिया और फिर जो चंद्रगुप्त मौर्य है उसे ग्रूम करना शुरू कर दिया।
बहुत सारे लोगों के मन में ये भी सवाल आता है कि जो चंद्रगुप्त है उसी को क्यों चुना चाणक्य ने, किसी दूसरे लड़के को क्यों नहीं चुना? क्योंकि यहाँ पर चंद्रगुप्त जो है, ऐसा बोला जाता है ऐसा बोला जाता है कि जो चंद्रगुप्त है वो धनानंद का ही पुत्र था, लेकिन रानी से आया हुआ नहीं था। देखिए क्या होता था उस टाइम पर, जो राजा होते थे ना, राजा उनका समझ लीजिए कि एकदम राजा बोले दाढ़ी वाले, जैसा उनको करना है जो उनको करना है वो कर सकते थे। तो क्या होता था कि अगर कोई दूसरे साम्राज्य की अगर कोई रानी है, उससे शादी कर ली और फिर उनसे उनके पुत्र हुए, मतलब ये रानी हो गई, लेकिन कहीं पर वो चले गए, कहीं पर कुछ हुआ, कहीं पर कोई सुंदर कन्या मिल गई, तो उसके साथ भी उन्होंने संभोग जो है वो कर लिया। अब उसके बाद क्या होता था, उसके बाद उनके भी जो पुत्र है वो भी जन्म लेते थे, है ना। तो इस तरीके से क्या था कि धनानंद जो है ये यहाँ पर से उसका पुत्र जो है वो चाणक्य चंद्रगुप्त जो है वो हमें देखने को मिलता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर शूद्र वुमन जो थी, ठीक है, मूरा मतलब कॉन्क्यूबाइन, मतलब जो रानी है उसके निचले इसकी रानी का दर्जा उनको नहीं दिया गया, ठीक है। तो उसका पुत्र धनानंद का ही पुत्र चंद्रगुप्त देखने को मिलता था। इसीलिए जो चाणक्य है उन्होंने चंद्रगुप्त को चुना और फिर उसे ग्रूम करना शुरू कर दिया, जिससे कि वो राजा जो है वो बन सके। अब यहाँ पर सोर्सेज जो है वो जब हम देखते हैं तो हमें आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज, लिटरेरी सोर्सेज कई सारे देखने को मिलते हैं। अब जब हम आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की बात करते हैं तो उसमें हमें कॉइन्स जो है वो देखने को मिलते हैं, मॉन्यूमेंट्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप कॉइन्स देख सकते हो, मॉन्यूमेंट जो है स्तूपास बोलिए, विहारास बोलिए, उसी के साथ आर्टिफैक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स देखने को मिलते हैं, इंस्क्रिप्शन, एडिक्ट्स, इनको हम डिटेल में देखने वाले हैं जो एडिक्ट्स है। उसी के साथ बाकी भी कुछ आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज देखने को मिलते हैं। अगर हम लिटरेरी सोर्सेज की बात करें तो रिलीजियस सोर्सेस है, जैसे कि बुद्धिस्ट कल्चर्स है, ठीक है। उसी के साथ साथ हमें यहाँ पर ट्रैवलर्स के बारे में पता चलता है, जो मेगस्थनीज था, इंडिका था, तो ये भी यहाँ पर उनका इतिहास जो है लिखते जाते थे, तो उनका भी जो टेक्स्ट है उससे पता चला है। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो ट्रीटीज है संगम तमिल लिटरेचर, उससे ही पता चला है। प्लेज, ड्रामा, जो पोएम्स है, काफ़ी सारे प्लेज है, काफ़ी सारे ड्रामाज है। कालिदास ने जो यहाँ पर लिखा हुआ था मालविका का मित्रम, ठीक है, तो ये जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें धनानंद का जो रूल है कैसे उखाड़ के फेंका गया कालिदास के द्वारा जो लिखा गया है, तो इसमें उसके बारे में पता चलता है कैसे धनानंद का जो रूल है चंद्रगुप्त ने उसको फेंक मारा। तो इस तरीके से क्या है, अलग अलग आपको पूछे जाते हैं क्वेश्चंस भी आपको ऐसे आ सकते हैं कि कौन से इसमें कालिदास के कौन से इसमें हमें ये पता चलता है कि जो जो धनानंद था उसे यहाँ पर हकाल दिया था चाणक्य चंद्रगुप्त ने। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें लैंग्वेजेस, स्क्रिप्ट्स ये सब देखने को मिलते हैं, इंस्क्रिप्शन जो है ये भी देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर इंस्क्रिप्शन जो है ना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो जूनागढ़ पिलर इंस्क्रिप्शन है ये, और उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको रुमिंदी पिलर इंस्क्रिप्शन जो है ये दो देखने को मिलते हैं।
अब दोनों में अलग अलग तरीके की चीजें हमें देखने को मिल रही है और ये दोनों ही काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन जो है या फिर गिरनार इंस्क्रिप्शन जो है उसमें वो साका रूलर का हमें देखने को मिलता है, मेंशन किया गया है इसमें सुदर्शन लेक। क्या मेंशन किया गया है? सुदर्शन लेक। तो अगर आपको सीधा क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि सुदर्शन लेक जो है कौन से इंस्क्रिप्शन में हमें देखने को मिलता है, तो इसमें से आपको जवाब लिखना पड़ेगा, है ना। जूनागढ़ पिलर जो है इंस्क्रिप्शन जो है उसमें हमें सुदर्शन लेक के बारे में देखने को मिलता है, जो कि कंस्ट्रक्ट किया गया था मौर्यंस के द्वारा, और ये जो फ्लड कंट्रोल होता है, फ्लड चेक होता है, उसके द्वारा उसके लिए कंस्ट्रक्ट किया गया था। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, तो काफी फैक्चुअल क्वेश्चन भी होते हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। दूसरा अगर हम ये देखें तो ये जो है डिस्कस करता है अशोका की विजिट। यहाँ पर क्या है, ये जो इंस्क्रिप्शन है इसमें अशोका के बारे में बताया गया है, अशोका की विजिट जो रही है लुम्बिनी में, ठीक है, तो ये हमें पता चलता है, ठीक है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और ये फर्स्ट डायरेक्ट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है बुद्धा के बर्थ लुम्बिनी का, तो ये भी चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन आ सकता है कौन सा जो है फर्स्ट एविडेंस है यहाँ पर। उसी के साथ स्क्रिप्ट्स अगर हम देखें तो यहाँ पर मगधी, ब्राह्मी, इस तरीके के स्क्रिप्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। उसी के साथ यहाँ पर पाली, प्राकृत, संस्कृत, ग्रीक, अरेमिक, ये सारे लैंग्वेजेस जो है ये हमें देखने को मिलते हैं। तो ये भी आपको क्वेश्चन आ सकता है। नीचे देखिए हमें से कौन कौन से लैंग्वेजेस जो है ये देखिए टफ बनाना अगर चाहे ना तो बहुत ही टफ क्वेश्चन पेपर बन सकता है, लेकिन इतना टफ कोई भी एग्जाम नहीं बनाती है। वो भी एक्सपेक्ट नहीं करती है कि भैया सब रट्टा मारना है, सब रट्टा मारना है। समझने की क्षमता आपके यहाँ पर बढ़नी चाहिए। आपको यहाँ पर एक एडमिनिस्ट्रेटर बनना है, कंप्यूटर बना के आपको रखने नहीं वाले, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर हमारा जो नॉलेज है उसे गेन करना है, नॉलेज को इंक्रीज करना है, इमेजिनेशन को इंक्रीज करके। तो इमेजिन कीजिए उस टाइम की सारी बातें। अब यहाँ पर हम बात करते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की। इसमें हमें एडिक्ट जो है ना ये देखने को मिलता है। अब यहाँ पर एडिक्ट्स मतलब क्या होते हैं, देखिए जो pillar edict five six seven, यहाँ पर ये हमें समरी जो है वो प्रोवाइड करता है कि किस तरीके से धम्मा जो है विद इन his kingdom, मतलब यहाँ पर देखिए ये जो है ना एडिक्ट्स, ये हमें अशोका का देखने को मिलता है, जो अशोका है। देखिए तीन सबसे बड़े प्रोमिनेंट राजा हमें देखने को मिलते हैं मौर्यन डायनेस्टी के। उसमें कौन कौन है, हमें चंद्रगुप्त जो है उसने शुरुआत की थी, उसके बाद जो बिंदुसार है वो देखने को मिलता है, और फिर उसके बाद अशोका जो है ये देखने को मिलता है। अशोका मतलब बहुत बड़ा राज्य, बहुत बड़ा राजा। तो ये तीन जो राजा है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता रहना चाहिए। बाकी जो है फिर बाद में अशोका के बाद काफी वीक सक्सेसर हमें देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर अशोका जो है उनके एडिक्ट्स की बात की जा रही है। अब देखिए मोस्ट ऑफ the edicts में अशोका जो है ये मेंशन किया गया है एज अ देवनपिया या फिर पियादासी। देखिए बहुत प्रोमिनेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। आप अगर देखोगे तो मोस्ट ऑफ the edicts में जो पिलर्स होते हैं, ये सारी जो चीजें होती है, मोस्ट ऑफ the उसमें जो लिखी हुई चीजें हैं उसमें अशोका नाम हमें नहीं देखने को मिलता है। जो अशोका राजा है उनको मेंशन किया गया है एज अ देवनपिया या फिर पियदसी।
सिर्फ मस्की एडिक्ट है उसमें यहाँ पर अशोका नाम जो है ये मेंशन किया गया है। और एक क्वेश्चन पूछा भी गया है कि कौन सा एडिक्ट है जिसमें अशोका नाम जो है वो मेंशन किया गया है। तो मास्की यहाँ पर जिसको मस्की बोलते हैं, तो मस्की एडिक्ट है जिसमें अशोका नाम जो है वो यहाँ पर मेंशन किया गया है। वो कहाँ पर है? कर्नाटका रायचूर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। तो ये चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। एडिक्ट जो है ये क्या होता है, एक ऑफिशियल ऑर्डर या फिर प्रोक्लेमेशन हमें देखने को मिलता है जो इशू किया गया है एक इंसान के द्वारा जो कि अथॉरिटी में है। मतलब कि हमारे यहाँ पर अगर देखें तो हमारी जो सरकार है, हमारी जो गवर्नमेंट है, उन्होंने अगर कोई फरमान इशू कर दिया, कोई प्रोक्लेमेशन इशू किया, तो एक ऑफिशियल ऑर्डर हो गया, ठीक है। उसमें अगर उन्होंने मेरा नाम जो है वो मयूर मेंशन नहीं किया, उसमें उन्होंने मेरा नाम जो है वो कुछ और ही मेंशन किया, तो इस तरीके से जो मेंशनिंग है वो हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। एडिक्ट जो है अशोका का वो डील करता है अशोका का धम्मा से, ठीक है। यहाँ पर जो ऑफिशियल्स है उनको जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे, अशोका जो है उससे खुद को किस तरीके से रेफर किया है। जैसे कि हमने देखा है कि बहुत सारे एडिक्ट में अशोका ये नाम नहीं देखने को मिलता है, हमें यहाँ पर देवन पिया या फिर पिया दासी देखने को मिलता है। और अशोका ने खुद को रेफर किस तरीके से किया है, as a beloved servant of the god, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है, देवन पिया दासी, तो इस तरीके से उसने खुद को यहाँ पर रेफर किया है। तो ये चीजें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए इस चीजों को। अब यहाँ पर हम एडिक्ट्स अगर देखते हैं अशोका के, तो इस तरीके से एडिक्ट्स हमें इतने सारे जो है वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। मेजर रॉक एडिक्ट्स है, पिलर एडिक्ट्स है, माइनर रॉक एडिक्ट्स है, टेरिटोरियल लिमिट्स, ठीक है। एडिक्ट जो है उनको डिवाइड किया गया है। डिवाइड कौन से में किया गया है? माइनर रॉक एडिक्ट्स में। मतलब यहाँ पर एडिक्ट जो है वो बिगिनिंग ऑफ अशोका जो रीजन था उसमें जो हमें देखने को मिल रहे थे। फिर उसके बाद माइनर पिलर एडिक्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसमें हमें शीजम एडिक्ट, क्वींस एडिक्ट ये सब देखने को मिलते हैं। फिर मेजर रॉक एडिक्ट्स आते हैं जिसमें चौदह एडिक्ट्स है, ठीक है। फर्स्ट टू फोर्टीन टर्म किया गया है और दो सेपरेट जो है वो उड़ीसा में फाउंड किए जाते हैं। और मेजर पिलर एडिक्ट्स देखने को मिलते हैं, सात एडिक्ट्स है जो इंस्क्राइब किए गए at the end of Ashoka's reign. तो इस तरीके से हमें जो एडिक्ट्स है ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसमें डिवाइड किए गए हैं। अब यहाँ पर देखिए धर्म, आपको ये पता रहना चाहिए, धर्म और राइट बिहेवियर दो चीजें हमें देखने को मिलती है। धर्म जो है ये प्रीच किया गया अशोका के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर एक्सप्लेन करता है mainly in terms of moral percepts, moral perspective में कि भैया किसी की भी जान मत लो, किसी को भी मारो मत। क्योंकि क्या हुआ था, जो अशोका है ना, आप सोचोगे यार ये इस तरह की बातें जब कर रहा है अशोका तो फिर इतना बड़ा राजा कैसे बना था। देखिए अशोका जो है ना वो पहले ऐसा नहीं था, पहले बहुत ज्यादा उसकी जिज्ञासा थी कि मुझे जीतना है, मुझे जीतना है, मुझे जीतना है, और जीतने लग रहा था। लेकिन कलिंगा का युद्ध होता है, कलिंगा का युद्ध जब होता है तो वहां पर वो देखता है कि ब्लड शेड पूरा पड़ा हुआ है, वो जीत जाता है, युद्ध जीत जाता है, वॉर जीत जाता है। लेकिन वहां पर उसको देखने को मिलता है कि सब तरफ खून ही खून पड़ा हुआ है, हर तरफ खून है, रक्त की धारा, किसने किसको मारा, इस तरह की चीजें हुई थी। तो उससे उसके में परिवर्तन आ जाता है, पूरा चेंज आ जाता है। तब से वो पूरा बुद्धिज्म की तरफ शिफ्ट हो जाता है, किसी को मारेंगे नहीं, किसी को कुछ करेंगे नहीं, किसी को कुछ नहीं होगा। और उसी के बाद से तो फिर वीक सक्सेसर हमें देखने को मिले हैं, जिससे कि मौर्यन डायनेस्टी जो है वो खत्म हो गई थी।
तो यहाँ पर जो धर्म है प्रीच किया गया है अशोका के द्वारा मॉरल टर्म्स में, मॉरल परसेप्ट में देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर क्या है, गुड डीड जो है वो हमें करना है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट कर रहा है, जेनरसिटी, प्योरिटी ये हमें रखनी है। राइट बिहेवियर, धर्म जो है ये अच्छा है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूट क्या करता है धर्म को, तो इसमें क्या है कि हम बहुत ही कम इविल रखना चाहिए, एक दूसरे के लिए हमने घृणता नहीं रखनी चाहिए, अच्छा खासा अच्छा हमें दूसरों का करना चाहिए, काइंडनेस रखनी चाहिए, जेनरसिटी रखनी चाहिए, ट्रूथफुलनेस रखना चाहिए, प्योरिटी रखनी चाहिए, ठीक है। पिलर एडिक्ट हमें ये वाले इसमें ये चीज़ देखने को मिलती है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो बिनोवोलेंस, उसी के साथ kindness of prisoners, respect for animal, ये चीज़ें उसने प्रीच की भी हमें देखने को मिलती है। मतलब अशोका जो है उसने जो धर्म की स्थापना की, मतलब धर्म की स्थापना मतलब जो उसने धर्म यहाँ पर अडॉप्ट कर लिया, तो अब उस कौन कौन सी चीज़ें वो प्रीच कर रहा था। तो यहाँ पर अशोका का धर्म जो है उसका मतलब है कि he used his power to try to make life better. उसके पास पावर तो थी, राजा तो था वो, तो उसने उसकी पावर किस तरीके से इस्तेमाल की, पावर इस्तेमाल की जिससे कि लोगों की जो जिंदगी है वो बेहतर बना सके, लोगों की जिंदगी जो है वो बदल सके, अच्छी कर सके, ठीक है, मतलब डूइंग राइट थिंग्स। उसी के साथ साथ प्रिजनर्स है उनके लिए काइंडनेस रखना, मतलब क्या है कि यहाँ पर जो लॉ है उसमें यूनिफॉर्मिटी जो है वो यहाँ पर रहनी चाहिए, ठीक है, कि मतलब क्या है एक एक प्रॉपर यूनिफॉर्मिटी रहनी चाहिए। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर हम यूनिफॉर्मिटी देते हैं तो मतलब जो प्रिजनर्स है उनको एकदम क्रूरता से ट्रीट नहीं करना चाहिए, है ना, उनको यहाँ पर सही तरीके से ट्रीट करना चाहिए, प्रॉपर तरीके से ट्रीट करना चाहिए। और इसीलिए वो कहाँ तक गया, उसे तीन दिन का जो है स्टे लगा दिया, जिनको भी डेथ सेंटेंस दी गई, जो प्रिजनर को डेथ सेंटेंस दी गई है उस पर तीन दिन का उसने स्टे जो है वो भी लगा दिया। तो ये सारी चीजें भी प्रिजनर्स के लिए प्यार जो है, लाइफ जो है वो स्प्रेड करना चाहिए, ऐसा उसका यहाँ पर मानना था। और उसी के साथ साथ एनिमल्स है उसकी भी रिस्पेक्ट की बात की, मतलब यहाँ पर क्या है, ये फर्स्ट रूलर था हिस्ट्री में जिसने यहाँ पर कंजर्वेशन जो है वाइल्ड लाइफ के लिए वो यहाँ पर एडवोकेट किया था। उसने सबको बोल दिया था कि जो एनिमल्स है उनकी जान नहीं जानी चाहिए, एनिमल्स का रिस्पेक्ट होना चाहिए, किसी भी जानवर की हत्या जो है वो नहीं होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। स्टोन एडिक्ट में हमें इंस्क्राइब किया हुआ देखने को मिलता है, तो ये भी चीज़ एडिक्ट से रिलेटेड है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन आ रहा है कि who of the following had first deciphered the edicts of emperor Ashoka, किसने यहाँ पर डेसिफर किया था जो एडिक्ट्स हमें अशोका के देखने को मिलते हैं। तो ये आपको ऑप्शन जो है यहाँ पर दिए गए हैं, तो आपको सही जवाब बताना है, इसका जवाब है आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा। अब यहाँ पर लिटरेरी सोर्सेज जब हम देखते हैं तो उसमें हमें देखने को मिलता है कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, ठीक है, यहाँ पर ये डील करता है विद किंग और उसकी काउंसिल, सिविल और क्रिमिनल लॉज, उसी के साथ डिप्लोमेसी और वॉर, चाणक्य जो है उन काफ़ी सारी चीज़ें लिखी थी ना। उसी के साथ संगम तमिल लिटरेचर हमें देखने को मिलता है जो ये कंफर्म करता है कि मौर्यन का जो इन्वेजन है वो फार साउथ में भी हुआ था। उसी के साथ साथ कल्लाना ये हमें देखने को मिलता है जो कि संस्कृत में लिखा हुआ है, और ये भी कंफर्म करता है कि अशोका का जो रूल है वो श्रीनगर तक हमें देखने को मिल रहा था, इसलिए अखंड भारत।
उसी के साथ साथ यहाँ पर मृद राक्षसा, ये एक ड्रामा है जो कि संस्कृत में हमें देखने को मिलता है। इसमें भी वही सारी चीज़ें बताई गई किस तरीके से धनानंद जो है उसका उसको ओवर पावर करके जो चंद्रगुप्त है वो यहाँ पर गद्दी पर आ जाता है। उसी के साथ साथ यहाँ पर दिव्य मासा जो है ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। क्रोनो यहाँ पर ये क्रोनिकल्स है जो लिखे गए हैं पाली में, ठीक है। ये एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है श्रीलंका का, मेंशन किया गया है son and daughter of Ashoka, ठीक है। वो श्रीलंका में आए थे और बोधि ट्री जो है प्लांट किया था, ये सारी चीज़ उसमें देखने को मिलती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेगस्थनीज इंडिका, मेगस्थनीज इंडिका यहाँ पर ग्रीक एम्बेसडर था जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में हमें देखने को मिलता था, एम्बेसडर था। देखिए यहाँ पर तीन लोग हैं, ठीक है, मतलब चंद्रगुप्त है, उसके बाद बिंदुसार है, उसी के साथ साथ अशोका है। तीनों के जो धर्म थे ये भी इन्होंने अलग अलग किए थे। इसने क्या किया था, जैन जो है वो फॉलो किया था। अशोका ने अभी हमने देखा बुद्धिज्म जो है वो किया था। इसने क्या किया था अभी हम आगे देखेंगे। उसी तरीके से जो एम्बेसडर्स है वो भी तीनों के यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, जो अलग अलग एम्बेसडर्स आए थे। तो मेगस्थनीज जो है ये यहाँ पर हमें चंद्रगुप्त जो है उसके कार्यकाल में देखने को मिलता है। उसने काफी डिटेल जो है मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन का और सोशल लाइफ का वो बताया है। उसने काफी डिटेल में सारी चीजें बताई और काफी अच्छे तरीके से कितना स्क्रूटिनाइज था सब कुछ, कितना प्रॉपर तरीके से था वो उससे हमें पता चलता है। मतलब जो सभी की रिस्पेक्ट करना, बहुत अच्छा एक वातावरण, ये सारी चीजें हमें वहां पर देखने को मिलती है। प्रॉपर इसके लिए प्रॉपर डिपार्टमेंट्स, ये सब वहां पर मेगस्थनीज के इसमें लिखा हुआ है। यहाँ पर जैन स्क्रप्चर्स, यहाँ पर ये हमें देखने हैं, जैसे मैंने आपको कहा इसने जैन जो है वो यहाँ पर फॉलो किया था। चंद्रगुप्त की डेथ जो है ये रेफर करता है। उसके बाद हमें मालविका अग्निमित्रम ये देखने को मिलता है, रिटर्न किया गया है कालिदास के द्वारा, और उसी के साथ उसने काफी लाइट जो है वो यहाँ पर दिया है जो लास्ट टाइम पीरियड था मौर्यन रूल का उस दौरान। अब अगर हम लिटरेरी जीनियस देखें तो उसमें हमें कौटिल्य जो है ये देखने को मिलते हैं, जिनको हम चाणक्य कहते हैं या फिर विष्णुगुप्त कहते हैं। प्राइम मिनिस्टर थे चंद्रगुप्त मौर्य के इसमें, और काफी अच्छे तरीके से उन्होंने चीजें जो है वो लिखी थी, और इनको इंडियन मकाली जो है ये भी कहा जाता है। देखिए कई बार ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि जो सेकंड अशोका है वो किसको कहा जाता है, या फिर जो नेपोलियन है वो किसको कहा जाता है, या फिर जो इंडियन मकाली है किसको कहा जाता है। तो ये आपको पता रहना चाहिए। नाम जो है काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के तौर पर एग्जाम में आ जाते हैं। मेगस्थनीज अभी हमने देखा था एम्बेसडर था, है ना, उसने भी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है। उसी के साथ साथ काल्हाना हमें देखने को मिलता है, ठीक है, ऑथर था। और उसी के साथ साथ यहाँ पर कालिदास, कालिदास ने भी कई सारी चीज़ें लिखी है, पोएट हमें देखने को मिलते हैं, है ना। उसी के साथ यहाँ पर he was one of the nine jewels during Gupta empire, तो इनके बारे में हम देखेंगे, नाइन ज्वेल्स थे ये। उसी के साथ साथ यहाँ पर विशाखा दत्ता हमें देखने को मिलते हैं, one of the famous Sanskrit poet थे और प्ले राइटर थे गुप्ता पीरियड के दौरान, ठीक है। तो इन्होंने भी काफी इंपॉर्टेंट प्ले लिखे थे। यहाँ पर मुद्रा राक्षसा, है ना, तो जैसा मैंने आपको कहा था ये कौन से प्ले इनके द्वारा लिखे गए हैं, ऐसे भी क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं, या फिर ये जो प्ले है किसके द्वारा लिखा गया है, ऐसे भी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
अब यहाँ पर हम अगर राजा देखते हैं तो राजा हमें कौन कौन से देखने को मिलते हैं, तो जैसा मैंने आपको कहा सबसे पहले तो चंद्रगुप्त मौर्य वो सबसे पहले आते हैं, फिर उसके बाद बिंदुसार देखने को मिलते हैं, फिर अशोका देखने को मिलते हैं, उसके बाद कई वीक सक्सेसर हमें देखने को मिले अशोका के बाद। और लास्ट अगर हम मौर्यन रूल देखते हैं तो हमें वहां पर जो बृहद्रथा है ये देखने को मिलता है। ये लास्ट रूलर था मौर्यन एम्पायर का। उसके बाद इनका जो एम्पायर है वो हो जाता है खत्म। उसके बाद शुंगा डायनेस्टी जो है उसकी शुरुआत होती हुई देखने को मिलती है। जो लास्ट किंग था मौर्यन डायनेस्टी का, मतलब बृहद्रथा, ये मर्डर किया गया था बाय जनरल पुष्यमित्र शुंगा, ठीक है। तो ये हमें देखने को मिलता है। उसके बाद शुंग डायनेस्टी जो है वो यहाँ पर थ्रोन पर आ जाती है। शुंग डायनेस्टी जो है उसका यहाँ पर हमें जो एम्पायर है वो देखने को मिलता है। तो ये भी चीज़ काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि लास्ट रूलर जो है मौर्यन एम्पायर का ये कौन रहा है। अब यहाँ पर किंग्स और उनके कॉन्ट्रीब्यूशन जब हम देखते हैं तो चंद्रगुप्त मौर्य की जब हम बात करते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य मतलब वो फाउंडर रहा है मौर्यन डायनेस्टी का, है ना। उसने नंदा डायनेस्टी जो उसको डिफीट किया, धनानंद को डिफीट किया, और फिर किसके असिस्टेंस के साथ, कौटिल्य के या फिर विष्णुगुप्त के या फिर चाणक्य के या फिर इंडियन मिक्यावली के। उसी के साथ साथ तीन सौ पाँच बीसी में वो मार्च हुए अगेंस्ट सेक्युलस निकेटर, है ना, अलेक्जेंडर जनरल। और फिर उसके बाद क्या हुआ, उसको भी यहाँ पर डिफीट जो है किया गया और ट्रीटी जो है उसके साथ साइन की गई। हमने अलेक्जेंडर जो है उसके रूल के बारे में देखा हुआ है, अलेक्जेंडर जो है उसको किस तरीके से शिकस्त उसकी हुई थी वो हमने देखा था। अलेक्जेंडर जो है उसको कैसे हराकर हमने साम्राज्य जो है उसको बचाया गया और फिर अखंड भारत जो है बनाया गया वो हमने देखा है। उसी के साथ ये जो ट्रीटी यहाँ पर साइन की गई थी, ठीक है, ट्रीटी जो यहाँ पर साइन की गई थी, तो इस ट्रीटी के जरिए सेक्युलस निकेटर जो है वो ट्रांस इंडस टेरिटरी जो है वो यहाँ पर मौर्यन एम्पायर को सिसीड कर देता है, दे देता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर ट्रीटी जो है ये भी आपको पता रहना चाहिए। मेगस्थनीज जो है उसको मौर्यन के कोर्ट में भेज दिया गया एज अ ग्रीक एम्बेसडर, ठीक है। उसी के साथ साथ जो जो चंद्रगुप्त है उसने यहाँ पर जैनिज्म जो है उसे एम्ब्रेस कर लिया। और जो फाइनल दिन थे उसमें एक हम बोल सकते हैं कि एक एक उपोषण फास्ट, आमरण उपोषण फास्ट यहाँ पर उसने कर लिया, मतलब towards the end of life step down from the throne in favour of his son Bindusara. उसके बाद बिंदुसार जो है उसने यहाँ पर जो थ्रोन है वो संभाला और फिर उसको ऊपर ले जाने की कोशिश की। और फिर यहाँ पर जब थ्रोन जो है जब उसने त्याग दिया, चंद्रगुप्त ने जब त्याग दिया, तब वो यहाँ पर जो श्रावणा बेलोगा है वहां पर चला गया मैसूर के पास। और फिर वहां पर क्या किया उसने, तो वहां पर जो सलेखना है उसकी प्रैक्टिस किया। सलेखना का मतलब क्या होता है, आपको एग्जाम में सीधा आ सकता है। सलेखना मतलब क्या होता है, मतलब कि फास्ट करना, जब तक मरते नहीं है तब तक फास्ट करना, ठीक है। तो ये चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखनी है। अब जब हम बिंदुसार की बात करते हैं तो बिंदुसार जो है वो चंद्रगुप्त का पुत्र है ना, उसने यहाँ पर जो कार्यकाल है वो संभाला। अब यहाँ पर उसने आजीविका जो उसको सपोर्ट किया था, एक रिलीजियस सेक्ट। तो इससे देखिए हमें पता चलता है चंद्रगुप्त उसने जैनिज्म को फॉलो किया, बिंदुसार ने आजीविका को फॉलो किया, और जो अशोका है उसने बुद्धिज्म को फॉलो किया। तीनों राजा, तीनों ने अलग अलग जो रिलीजन है उसको फॉलो किया था।
अब जो बिंदुसार है उसको अमित्र कथा जो है ये भी कहा जाता था, मतलब क्या होता है, slayers of enemies by Greek. तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसे काफी सारे देखने को मिलेंगे कि राजा को ये नाम से जाना जाता था, उस राजा को वो नाम से जाना जाता था। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको काफी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब सीरियन के साथ अगर रिलेशन देखते हैं तो सीरियन किंग जो था, क्या नाम था उसका, एंटियोकस वन, उसने डेमाकस जो है उसको एज ए एम्बेसडर कोर्ट में भेजा था। याद आ रहा है आपको चंद्रगुप्त का एम्बेसडर कौन था, याद कीजिए, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर डेमाकस जो है वो एम्बेसडर था बिंदुसार के टाइम पर। बिंदुसार जो है उसने यहाँ पर एंटियोकस जो है उसको लिखा था कि स्वीट वाइन जो है वो यहाँ पर आनी चाहिए, ड्राइड फिग्स जो है वो यहाँ पर आने चाहिए और सोफिस्ट जो है वो यहाँ पर होने चाहिए। और एंटियोकस वन जो है उसने सभी भेजा लेकिन सोफिस्ट जो है वो नहीं भेजा, क्योंकि ग्रीक लॉ जो है वो प्रोहिबिट करता है सोफिस्ट को भेजना। सोफिस्ट का मतलब क्या होता है, तो देखिए उसमें है ना टीचर को संबोधित किया जाता था, क्योंकि अगर आपने एथिक्स के लेक्चर देखे हैं तो उसमें आपको पता होगा कि कई सारे ग्रीक फिलोसोफर जो है वो हमने वहां पर देखे थे, है ना, सोक्रेटिस बोलिए, एरिस्टोटल बोलिए, तो कई सारे ग्रीक फिलोसोफर्स थे। तो यहाँ पर जो सोफिस्ट है, ठीक है, तो उनको भेज दो इस तरीके से यहाँ पर बोला गया था, लेकिन उनको नहीं भेजा गया था कि ग्रीक लॉ जो है वो प्रोहिबिट करता था। तो ये भी चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सीधा क्वेश्चन जो है वो आपको आ सकता है। अब यहाँ पर अगर हम देखें अशोका, अब बाद में अशोका जो है वो हमें देखने को मिलता है। अब अशोका किसके बाद आता है, बिंदुसार के बाद। अब यहाँ पर देखिए जो बिंदुसार है ना वो काफ़ी अय्याश था ऐसा ही बोला जाता है, अय्याश इन the sense जो औरतें हैं, लेडीज हैं उनके मामले में, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि उसके निन्यानवे पुत्र थे। मतलब इमेजिन कीजिए निन्यानवे पुत्र, और जो अशोका है वो थ्रोन पर आया था अपने निन्यानवे भाइयों को मारकर, टोटल सौ थे अशोका को मिलाकर। तो यहाँ पर जो बिंदुसार है वो रूल कर रहा था, अशोका जो है वो यहाँ पर सर्व कर रहा था as a governor of Takshashila and Ujjain. तो एज अ गवर्नर जो है वो सर्व कर रहा था अशोका, ठीक है। बिंदुसार जो उसकी डेथ हो गई, उसके बाद पावर स्ट्रगल जो है वो शुरू हो गया। कंटिन्यूअसली चार साल तक पावर स्ट्रगल रहा कि कौन गद्दी संभालेगा, कौन गद्दी संभालेगा, कौन गद्दी संभालेगा। उसके बाद हमें ये पता चलता है अशोका जो उसने पावर कैप्चर किया उसके निन्यानवे ब्रदर्स को मारकर। मतलब आप सोचिए कि सौ इसके पुत्र थे, और भी रहे होंगे, लेकिन सौ जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर निन्यानवे जो ब्रदर्स है उनको मारकर जो अशोका है वो यहाँ पर गद्दी पे चढ़ा, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। और इसीलिए यहाँ पर आप देखोगे कि इंटरवल जो रहा है फोर इयर्स का अशोका एक्सेशन टू थ्रोन और एक्चुअल जो उसका आया है उसके बीच में, मतलब कि यहाँ पर जो बिंदुसार है वो मर गया, लेकिन इसके बाद चार साल का गैप हमें देखने को मिलता है। उसके बाद अशोका का जो रूल है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, क्योंकि चार साल की गैप थी, वहाँ पर जो पावर डिफरेंस है वो चल रहे थे, है ना, पावर स्ट्रगल जो है वो चल रहा था। मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट जो हमें अशोका के कार्यकाल में देखने को मिलता है वो है उसकी जो विजय रही है कलिंगा में दो सौ इकसठ बीसी में। कलिंगा की जो लड़ाई है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रही है, क्योंकि कलिंगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कलिंगा अगर आप देखोगे तो एक हमें पोर्ट के पास, मतलब यहाँ पर आप समझ लीजिए समुद्र किनारे देखने को मिलता है और इसीलिए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसलिए कलिंगा को लेना ये इनके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था, इंपॉर्टेंट था। तो कलिंगा जो है उसको लेने के लिए आगे बढ़ गया। अब पहले से चल रहा था कलिंगा जो है वो लेना है लेना है लेना है। इवन बिंदुसार जो है वो भी कोशिश कर रहा था, इवन चंद्रगुप्त भी कोशिश कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर अशोका जो है फाइनली वो सक्षम रहता है और उसी के साथ साथ वो कामयाब हो जाता है कलिंगा जो है उसे कब्जा करने के लिए, उसे लेने के लिए। लेकिन कलिंगा में कुछ ऐसा होता है जिससे कि उसकी जिंदगी बदल जाती है। जब वो कलिंगा में लड़ाई के बाद जाता है तो वहां पर सब तरफ खून ही खून उसको देखने को मिलता है, लोग जो है वो पूरे मरे पड़े हैं, इस तरीके से देखने को मिलता है। और वो एक जो औरत थी उसको वो पानी के लिए तड़प रही थी और उसको जब पानी पिलाने के लिए जाता है तो फेंक देती है कि सब मर गए, उसका बच्चा सब मर गया। तो ये उसके हृदय को छू जाता है अशोका के, और फिर इसीलिए जो अशोका है वो पूरा ट्रांसफॉर्म हो जाता है, बुद्धिज्म को अपना लेता है। अब उसका यही रहता है कि आप कभी नहीं, मैं लड़ाई नहीं करना है, कुछ नहीं, जनरसिटी रखो। हमने स्टार्टिंग में एडिक्ट्स देखे ना, यही कलिंगा की युद्ध के बाद सारी चीज़ें जो है वो चेंज होती हुई हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो कलिंगा वॉर हुआ था, है ना, उसने यहाँ पर जो कलिंगा है उसको एनेक्स कर लिया था, ठीक है। मेनली क्यों कलिंगा जो है वो लैंड और सी रूट जो है साउथ इंडिया का उसको यहाँ पर कनेक्ट कर रहा था। और डेथ, डिस्ट्रक्शन, वायलेंस, ब्लडशेड, इसकी वजह से क्या हुआ, उसका जो पूरा एटीट्यूड है वो चेंज हो गया। दिग्विजय से धम्म विजय जो है उसकी तरफ उसका परिवर्तन हो गया। मतलब बैटल ऑफ कलिंगा जो है उससे दिग्विजय, दिग्विजय मतलब क्या है, विक्ट्री, मतलब जो लड़ाई हो रही है उसमें विजय प्राप्त करना, दिग्विजय से वो धम्म विजय हो गया था। मतलब यहाँ पर धम्म विजय मतलब क्या है कि अपना जो ग्रोथ है वो होना चाहिए, इंटरनल ग्रोथ होना चाहिए, किसी को हानि पहुंचा कर नहीं, किसी को दुख पहुंचा कर नहीं, लेकिन अपनी यहाँ पर विजय जो है अंदर से होना चाहिए। अब अशोका और बुद्धिज्म अगर हम देखते हैं तो उसके अशोका के इन्फ्लुएंस में बुद्धिस्ट मॉन्क जो है उपगुप्त, ठीक है, ये ninth year of his reign में कलिंगा जो है वो जीतने के बाद उसने बुद्धिज्म जो है उसमें एम्ब्रेस कर दिया, मतलब बुद्धिज्म जो है पूरी तरीके से स्वीकार लिया गया अशोका के द्वारा। उसके बाद वो जो मोगलीपुत्त तीसा है उससे मिला, जो अल्टीमेटली उसका मेंटर जो है वो बन गए, ठीक है। मतलब पूरी तरीके से उनके बा, उनके बारे में देखना, पूरी तरीके से उनके अनुसार चलना। उसी के साथ साथ वो जो बुद्धा है उनके बर्थ प्लेस पर भी विजिट किए, लंबिनी गार्डन जो हमें सारनाथ में देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ उसने हंटिंग जो है वो भी गिव अप कर दिया, अशोका की बात हो रही है। बोध गया जो है वहां पर विजिट किया उसने और मिशन जो है वो भी ऑर्गेनाइज किए। ये शाक्य उपासका जो है ये यहाँ पर मतलब डिसिप्लिन जो है वो ले करना ये यहाँ पर बन गया। एक मॉन्क जिसे हम कहते हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिला। जैसे चंद्रगुप्त जो है उसने सब कुछ त्याग दिया और उसके बाद क्या किया उसने, जो उपोषण होता है, फास्ट होता है डेथ आने तक, तो इसी तरीके से यहाँ पर भिक्षु जो है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। बुद्धिज्म जो है वो पर्सनल बिलीफ यहाँ पर रहा, कन्वर्जन है उसका ग्रेजुअल हमें देखने को मिला है, इमीडिएट नहीं। तो यहाँ पर ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो बन सकता है कि कौन कौन से मिशनरीज जो है वो भेजे गए कौन कौन सी कंट्रीज में। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि आपको पूछा जाएगा कि भैया ग्रीस जो है वहाँ पर कौन सा मिशनरी भेजा गया है ना स्प्रेड करने के लिए बुद्धिज्म, क्योंकि जो अशोका है उसने सोचा कि अब मैं सब तरफ स्प्रेड करता हूँ, ये जो बुद्धिज्म है उसको मुझे स्प्रेड करना है, हर तरफ स्प्रेड करना है। तो ऑलमोस्ट कंट्रीज में उसने अपने जो एम्बेसडर्स है वो भेजे थे, मिशनरीज जो है उनको भेजा था कि जाओ और इसका प्रचार करो, जाओ और इसको स्प्रेड करो। तो इस तरीके से आपको नाम जो है ये देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट नाम है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो महाराष्ट्र है उसमें भी भेजा गया था। उसी के साथ साथ यहाँ पर थाईलैंड जो है उसमें भी भेजा गया था। लक्षद्वीप, श्रीलंका, वहाँ पर भी यहाँ पर महिंद्रा और उसी के साथ साथ संगमित्रा इनको भेजा गया था। तो ये जो नाम है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सीधे क्वेश्चन आ सकते हैं इस पर, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो मिशन है श्रीलंका अंडर his सन महेंद्रा, तो ये यहाँ पर भेजा गया था और डॉटर जो है संगमित्रा उनके साथ यहाँ पर भेजी गई थी, जैसा कि यहाँ पर हमने देखा हुआ है, है ना। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जो ओरिजिनल बोधि ट्री है उसके यहाँ पर ब्रांच जो है वो प्लांट की थी श्रीलंका में। उसी के साथ साथ जो बुद्धिज्म है वो दूसरी जगह पर भी स्प्रेड करने के लिए काफ़ी ज़्यादा उसने एफर्ट्स लिए थे। और उसी के साथ साथ थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है पाटलिपुत्र में वो भी यहाँ पर ऑर्गेनाइज की गई थी संघ जो है उसको यहाँ पर स्ट्रेंथन करने के लिए। तो यहाँ पर आप बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो देख सकते हो, यहाँ पर टेबल के फॉर्म में एकदम कॉम्प्रिहेंसिव और डिटेल तरीके से यहाँ पर आपको काउंसिल देखने को मिलेंगे। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल यहाँ पर four hundred B C Rajgriha, second Buddhist council three eighty three B C Vaishali में, third Buddhist council two fifty B C Pataliputra में, ठीक है, अशोका जो है उसके पेट्रोनेज में। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो हमें कश्मीर में देखने को मिलती है, यहाँ पर कनिष्क जो किंग है वो यहाँ पर उसके पेट्रोनेज में देखने को मिलता है। यहाँ पर अजातशत्रु जो है वो था, यहाँ पर काला अशोका जो है ये हमें देखने को मिलता था। मोटिव क्या था कि बुद्धि बुद्धा टीचिंग जो है उसको प्रिजर्व किया जा सके, है ना। यहाँ पर क्या था कि डिस्प्यूट जो है वो यहाँ पर सेटल अप किया जा सके। यहाँ पर क्या था कि जो अभिधम्म पिटका है वो यहाँ पर स्टैब्लिश किया गया, ठीक है। और तीनों अगर हम पिटका देखते हैं तो उसके त्रिपिटका जो है वो कहा जाता है। बुद्धिज्म जो है ये दो सेक्ट में डिवाइड हो गया था, महायाना और हिनायाना। तो ये आर्ट एंड कल्चर जब हम देखेंगे उसमें भी देखेंगे, उसी के साथ साथ जब हम सेपरेटली जो बुद्धिज्म है इसमें भी हम जब देखेंगे उसमें भी हम कवर करेंगे। यहाँ पर महायाना, हिनायाना, इस पर भी काफी क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो ये चार बुद्धिस्ट काउंसिल हमें देखने को मिलती है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अशोका, यहाँ पर अगर हम मेन फीचर देखते हैं अशोका के धम्मा का, तो हमें देखने को मिलता है अशोका का जो धम्मा था ये वे ऑफ लाइफ था, मतलब हमें जिंदगी जो है किस तरीके से जीनी है, कोड ऑफ कंडक्ट जो है कैसा रहेगा, है ना, प्रिंसिपल्स कौन कौन से अडॉप्ट होने चाहिए, किस तरीके से लोगों ने प्रैक्टिस करना चाहिए अपनी जिंदगी। उसी के साथ साथ नॉन वायलेंस जो है ये यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहा था। और सिमिलर आइडियाज जो है वो इस तरीके से यहाँ पर धम्मा में हमें देखने को मिल रहा है, जो बुद्धा की टीचिंग है उसमें देखने को मिल रही थी।
उसी के साथ कॉन्क्वेस्ट जो है धम्मा से होना चाहिए instead of war and inhuman conditions, inhuman treatments. मतलब आप जो वायलेंस कर रहे हो उससे हमें यहाँ पर कैप्चरिंग नहीं करना है, धम्मा से होना चाहिए, प्यार से, है ना, इस तरीके से होना चाहिए। इफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन जो है सोशल वेलफेयर के लिए, लोगों का उद्धार हो, लोगों का भला हो, लोगों का अच्छा हो, उस पर्सपेक्टिव से हमें इफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो रखना पड़ेगा। एनिमल सेक्रीफाइसेस उसको प्रोहिबिट करना पड़ेगा, क्योंकि हमने देखा अशोका जो है उसे धमकियां दे दी थी, उसने धमकियां दे दी थी लोगों को कि भैया एक भी जानवर जो है उसको मरना मारना नहीं देना चाहिए आपको, देख लो करके। उसी के साथ साथ यहाँ पर कर्टिसी जो है to relation and liberation of the Brahmins, ये यहाँ पर हमें देखने को मिला। और कभी कभार जो अशोका है ना उसको एक दोहरिया भी कहा जाता था, क्योंकि क्या था कि उसने एक तरफ तो बोला था कि सभी के साथ प्यार से रहना है, किसी का भी वायलेंस नहीं करना है, लेकिन एक तरफ उसने ये भी किया था कि अगर किसी जानवर का कत्ल होता है या फिर उसको मारा जाता है तो मैं उसको मार दूंगा। मतलब ऐसा कहीं कहीं पर देखने को मिलता है, हर जगह नहीं, कहीं कहीं पर इस तरह की चीजें भी देखने को मिलती है। तो मैं आपको सारी ही चीजें बता रहा हूँ क्या क्या हुआ था, आपको ध्यान इतना ही रखना है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। यहाँ पर सर्विस जो है to father and mother, practice of ahimsa, ये ट्रूथ, ये सारी चीजें हमें देखने को मिलती है। टॉलरेंस जो है among all the religious sect, ये यहाँ पर सिखाया गया। टॉलरेंस रखिए, इनटॉलरेंस नहीं बढ़ रहा है, टॉलरेंस यहाँ पर रखना है, टॉलरेंट होना है आपको, है ना। और उसी के साथ एक्सटेंट अगर हम देखें तो बहुत बड़ा था। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो नेपाल जो है ये भी मौर्यन एम्पायर के अंडर में देखने को मिल रहा था। यहाँ पर पूरा अफगानिस्तान आप देखिए, है ना, सब तरह पूरा किंगडम जो है, चोला, पांड्या, सब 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 इसके अंडर में, कश्मीर भी इसके अंडर में हमें देखने को मिला था, मौर्यन एम्पायर के अंडर में देखने को मिला था। तो आप समझ सकते हो कितना बड़ा, कितना वास्ट था मौर्यन एम्पायर। अब यहाँ पर एस्टिमेट अगर हम करते हैं Ashoka as a king, Ashoka जो है वो ग्रेटेस्ट ऑफ the Kings था, ग्रेटेस्ट ऑफ the Kings, ठीक है। वो पूरे इतिहास में अगर हम देखें तो काफी एक बेनोवलेंट एडमिनिस्ट्रेटर माना जाता था, जो कि पॉलिसी ऑफ नॉन अग्रेशन जो है वो फॉलो कर रहा था even after his victory in the war. उसी के साथ साथ वो एक ड्रीमर नहीं बल्कि प्रैक्टिकल जीनियस था, प्रैक्टिकलिटी में विश्वास रखता था, प्रैक्टिकल चीजों के बारे में सोचता था। सेंट्रल आइडिया था कि ह्यूमैनिटी जो है उसका वेलफेयर होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि हम यहाँ पर वॉर कर रहे हैं, लोगों को मार दो, लोगों को काट दो, खत्म कर दो, हम ही सिर्फ जिंदा रहेंगे, हम ही सिर्फ सर्वश्रेष्ठ हैं। हाँ, लोगों का वेलफेयर होना चाहिए, लोगों का भला होना चाहिए, लोगों का अच्छा होना चाहिए। उसका धम्मा है वो यूनिवर्सल था, ह्यूमैनिटी जो है वो आज भी यहाँ पर हम फॉलो कर रहे हैं, इतना यूनिवर्सल था। मतलब जो वो धम्मा फॉलो करता था इतना अच्छा था, इतना यूनिवर्सल था कि आज भी उसकी कुछ चीजें जो है हम फॉलो करते हैं जिससे कि ह्यूमैनिटी जो है वो बरकरार रहे। Ashoka was true to his idols, सत्य था, सही था, अच्छा था अशोका की जब हम बात करते हैं तो। लेटर मौर्यंस की जब हम बात करते हैं तो हमें यहाँ पर वेस्टर्न पार्ट और ईस्टर्न पार्ट देखने को मिलता है। वेस्टर्न पार्ट जो है रूल किया जा रहा था कुणाल के द्वारा, जो अशोका का बच्चा था, और उसी के साथ जो ईस्टर्न पार्ट है वो दशरथ जो है ग्रैंडसन जो था अशोका का, उसके द्वारा रूल किया जा रहा था। मतलब यहाँ पर जैसे मैंने आपको कहा कि अशोका के बाद जो राजा रहे हैं वो काफी वीक सक्सेसर रहे हैं, इतने अच्छे तरीके से नहीं संभाल पाए। अशोका मतलब ग्रेटेस्ट, लेकिन ये लोग नहीं संभाल पाए। तो यहाँ पर हमें कुणाल जो है ये देखने को मिल रहा था, जो अशोका का ही बच्चा था, ग्रैंडसन अगर हम देखें दशरथ जो है वो ईस्टर्न पार्ट को यहाँ पर संभाल रहा था। और उसी के साथ साथ अगर हम वेस्टर्न पार्ट की बात करते हैं तो जो बैक्ट्रियन थे उनका इन्वेजन हुआ, जिसकी वजह से एम्पायर जो है कोलैप्स कर गया। और फिर यहाँ पर जो मौर्यन एम्पायर है कंटिन्यू रहा शुंगा ने जब तक इसको ओवरटुक नहीं कर लिया। तो शुंगा एम्पायर जब हम देखेंगे उसमें हम इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अशोका की डेथ जो है टू थर्टी टू बीसी में हुई। उसके बाद डिवीजन जो है मौर्यन एम्पायर का हो गया दो पार्ट्स में, वेस्टर्न एंड ईस्टर्न, जैसा हमने यहाँ पर देखा है। और उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पर रिपीटेड अटैक जो है वो हमें देखने को मिले वेस्टर्न साइड से, इसलिए वेस्टर्न साइड जो है जल्दी ही वो अटैक इन्वेजन में आ गया और वो खत्म हो गया। लेकिन जो ईस्टर्न पार्ट है उसमें घुसने तो उनको ज़्यादा तकलीफ होती थी ना, क्योंकि वेस्टर्न पार्ट से ईस्टर्न पार्ट में आना काफ़ी मुश्किल होता है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ, ईस्टर्न पार्ट जो है शुंगा ने जब तक उसको इन्वेड नहीं कर लिया तब तक वो बरकरार रहा। ठीक है, तो लास्ट मौर्यन किंग हमें कौन सा देखने को मिलता है, बृहदा। ये यहाँ पर आ, मतलब इसका असैसिनेशन हो गया, इसको मार दिया गया, मर्डर कर दिया गया शुंगा के द्वारा, और फिर शुंगा डायनेस्टी जो है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो इस तरीके से मौर्य डायनेस्टी जो है उसका एंड हमें देखने को मिला। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि स्टार्टिंग में सिर्फ मगध, उसके बाद इस तरीके से धनानंद की डायनेस्टी, उसके बाद यहाँ पर चंद्रगुप्ता जो है उसकी डायनेस्टी आप देख सकते हो, है ना। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल मौर्य डायनेस्टी जो है इस तरीके से अशोका के टाइम तक ये पूरी इतनी जो है वो फैल चुकी थी। मतलब आप समझ सकते हो कितनी ज्यादा हो चुकी थी, है ना। अब यहाँ पर कुछ फैक्ट्स जो है वो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। जेम्स प्रिंसेप ये फर्स्ट था जिसने डेसिफर्ड किया था अशोका के एडिक्ट्स। क्वेश्चन पूछा गया था ना, कौन था, उसका नाम क्या है, जेम्स प्रिंसेप प्रिंसेप। तो ऐसे क्वेश्चन जो है डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। एंशिएंट इंडियन प्ले मुद्रा राक्षस किसका था ये, विशाखदत्ता। तो उसका यहाँ पर सब्जेक्ट था कि उसने यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जो है उसने किस तरीके से आया है, किस तरीके से कैप्चरिंग किया है, ये सब वहां पर बताया है। मस्की एडिक्ट जो है उसमें यहाँ पर पर्सनल नेम जो है अशोका का ये मेंशन किया गया है। और पियदासी अगर हम देखें तो ये नाम जो है ये अशोका के द्वारा दिया गया है जनरली जो इंस्क्रिप्शन में हमें देखने को मिलता है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स है जो आपको याद रखने हैं। अब यहाँ पर आपके लिए और एक क्वेश्चन है कि जो चाणक्य है वो कौन से इसके फेमस टीचर थे, ठीक है, कौन से इसके फेमस टीचर थे? तक्षशिला, नालंदा कहाँ के थे? हमने देखा हुआ है तक्षशिला के थे, है ना। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि मौर्य डायनेस्टी के बारे में लास्ट लेक्चर में हमने इतनी सारी चीजें जो है वो कवर कर ली थी। मतलब डायनेस्टी के बारे में देख लिया था, जो सोर्सेस है उसके बारे में देख लिया था, राजा और उनके कॉन्ट्रीब्यूशन, तीन ही मेन राजा हमें देखने को मिलते हैं, बाकी जो है वीक सक्सेसर्स चल रहे थे। उसके बाद जो कंसोलिडेशन है, अखंड भारत जो है उसका निर्माण हमें देखने को मिला था। तो इस तरीके से टेरिटोरियल एक्सटेंट, ये सारी चीजें हमने लास्ट लेक्चर में कवर की थी। आज की अगर हम बात करें तो हम पॉलिटिकल स्ट्रक्चर देखने वाले हैं, सोशल लाइफ देखने वाले हैं, इकोनॉमिक लाइफ देखने वाले हैं, जो सिग्निफिकेंस है डायनेस्टी का वो देखने वाले हैं, डायनेस्टी क्यों डिक्लाइन हुई, तो ये खासकर जब हम मेंस पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये सारी चीजें हम काफी कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल में समझने की कोशिश करने वाले हैं।
तो आइए पॉलिटिकल स्ट्रक्चर पर आते हैं। देखिए, अगर आप मौर्यन डायनेस्टी देखते हैं, Mauryan Empire देखते हैं, तो जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है या फिर जो लॉ एंड ऑर्डर है वो आज के टाइम का ही हमें देखने को मिलता है। तो आप समझ सकते हो इतना पुराना है, लेकिन आज भी बहुत सारी चीज़ें उसकी हमें लेती हुई देखने को मिलती है। अब देखिए, खास चीज़ यहाँ पर मुझे आपको बतानी है कि क्वेश्चन जो है इस पर क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चंस आपको ऐसे आ सकते हैं कि ये जो वर्ड है, ये जो टर्मिनोलॉजी है, ये किसके लिए यूज़ की जाती थी, ये टर्मिनोलॉजी जो है किसके लिए यूज़ की जाती थी। तो ऐसे क्वेश्चन जो है आपको पूछ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे आज हमारे यहाँ पर सेंटर देखने को मिलता है, फिर स्टेट देखने को मिलता है, और फिर जो डिस्ट्रिक्ट्स है वो देखने को मिलते हैं। डिस्ट्रिक्ट में अगर हम देखें तो सिटी, विलेज ये देखने को मिलते हैं। उसी तरीके से उस टाइम पर भी कैसा बाइफर्केशन था आप खुद यहाँ पर देख सकते हो कि सेंटर जो है वो हमें देखने को मिल रहा था, उसी के साथ साथ प्रोविंसेस, हम आज के ज़माने का जो स्टेट है वो बोल सकते हैं, उसी के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट। अब देखिए डिस्ट्रिक्ट को नाम क्या था, अहर, है ना। तो अब क्वेश्चन आपको कैसा आ सकता है कि अहर जो यहाँ पर मौर्यन डायनेस्टी में हमें टर्मिनोलॉजी देखने को मिलती है ये किसके लिए इस्तेमाल की जाती थी, तो ये इस्तेमाल की जाती थी डिस्ट्रिक्ट के लिए। अब जैसे हमारे यहाँ पर सेंटर, प्रोविंस और जो डिस्ट्रिक्ट है उसके लिए अपने अपने हेड बने हुए हैं, उसी तरीके से उस टाइम पर भी अलग अलग हेड हमें देखने को मिलते थे। सेंटर को हेड कौन करता था, ये तो बट ऑब्वियस है, राजा, किंग, उस टाइम पर राजा हमें देखने को मिलता था। फिर प्रोविंसेस की जब हम बात करते हैं तो वहां पर आर्यपुत्र या फिर प्रोविंशियल गवर्नर्स जो है वो हमें देखने को मिलते थे। उसी के साथ साथ अगर हम डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो वहां पर प्रदेशिका जो है इसके द्वारा हेड किया जाता था। तो ये जो नाम है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ऐसा भी सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि हर को हेड कौन करता था, प्रदेशिका या फिर आर्यपुत्र कौन करता था। तो ये भी नाम आपको अच्छे तरीके से पता रहना चाहिए। हम डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो हमारे यहाँ पर भी सिटी एंड विलेज देखने को मिलते हैं, तो उस टाइम पर भी सिटी एंड विलेज जो है वो देखने को मिलते थे। सिटी को हेड कौन करता था, तो आज के जमाने के हिसाब से ही आप कंपेयर कर सकते हो नगरिका या फिर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। वही अगर हम विलेज की बात करते हैं तो विलेज में हमें तीन भाग देखने को मिलते हैं। अगर सौ विलेजेस को हेड कर रहा है तो उसे कहा जाता था स्तनक, अगर दस से पंद्रह विलेजेस को हेड कर रहा है उसको गोपा कहा जाता था, और ग्रामणी या फिर ग्रामिका ये भी नाम हमें देखने को मिलता है। तो ये तीनों ही आपको पता रहना चाहिए। डायरेक्ट इस पर क्वेश्चन आ सकता है कि सौ को हेड कर रहा है तो उसे क्या कहा जाता था, है ना। उसी के साथ साथ हमें जो युक्तास है और उसी के साथ साथ राजुकास है ये भी यहाँ पर देखने को मिलते थे, मतलब थोड़े सबॉर्डिनेशन में ये भी यहाँ पर देखने को मिलते थे जो असिस्ट करते थे प्रदेशिका को। और उसी के साथ साथ ये सब मिलकर असिस्ट करते थे अमात्य को। अमात्य मतलब आज के टाइम का आप सेक्रेटरी जो है वो समझ सकते हो, मतलब एक आई ए एस ऑफिसर जो है ये समझ सकते हो। तो ये सब मिलकर, ये जितने भी लोग हैं ये सब मिलकर, एडमिनिस्ट्रेटर्स मिलकर, जो एक बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर है उसको यहाँ पर हेल्प किया करते थे, उसको यहाँ पर असिस्ट किया करते थे।
आज के ज़माने में जो हमारे प्रधानमंत्री है उनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो असिस्ट करते हैं। तो उस टाइम पर भी जो मंत्री परिषद है वो हमें देखने को मिलती थी, जो राजा जो है उसको असिस्ट किया करते थे। उसमें हमें कौन देखने को मिलते हैं? उसमें पुरोहित, महामंत्री, सेनापति, उसी के साथ साथ युवराज। तब देखिए अलग अलग डिपार्टमेंट को हेड किया करते थे। सेनापति आप सभी को पता है, मिलिट्री जो है, है ना, कॉमन नाम है एकदम। तो ये पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था। उसी के साथ साथ अगर हम राजा की बात करते हैं तो यहाँ पर धम्मा और उसी के साथ साथ धम्मा या फिर महामतराज जो है ये यहाँ पर असिस्टेंस जो है वो देखने को मिलता था। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको पता रहनी चाहिए। अब थोड़ा हम यहाँ पर प्रोविंशियल गवर्नर, प्रदेशिका, राजुकास, इनका थोड़ा कामकाज जो है वो भी जान लेते हैं, क्योंकि कामकाज के बारे में भी आपको क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पर हम प्रोविंशियल गवर्नर की जब बात करते हैं तो ये जो है ये रॉयल फैमिली के मेंबर्स हुआ करते थे और ये रिस्पॉन्सिबल थे लॉ एंड ऑर्डर जो उसको मेंटेन करने के लिए, जो टैक्सेस है उसको कलेक्ट करने के लिए। उसी के साथ साथ जब हम प्रदेशिका की बात करते हैं, जो कौन हेड करता था, डिस्ट्रिक्ट को हेड करता था। ये ड्यूटी थी प्रदेशिका की, वो किंगडम का पांच साल में एक बार टूर लगाए और जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए डिटेल्स की जरूरत है वो सब वहां पर कलेक्ट करे, जिससे कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसे यहाँ पर बेहतर बनाया जा सके। और अगर हम राजुकास की बात करते हैं जो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, तो इनका जो फंक्शन है ये मॉडर्न कलेक्टर्स के जैसा हमें देखने को मिलता है, मतलब इंचार्ज थे सिविल और रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन के। क्लियर है? देखिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और इतना सिंप्लीफाई करके मैंने लाया। आप किताबें पढ़ोगे तो अरे ये इसको हेड कर रहा है, वो उसको हेड कर रहा है, ये इसको असिस्ट कर रहा है, ये इसको असिस्ट कर रहा है, कंफ्यूज हो जाओगे, सांस कहाँ से ले और छीके कहाँ से। तो इसलिए क्या है कि यहाँ पर आपको एकदम सिंप्लीफाई करके, ये देखिए ये स्लाइड में कितना सिंप्लीफाइड है, आप यहाँ पर अगर पी डी एफ पढ़ोगे तो फटाफट फटाफट आपको याद हो जाएगा। और ये जो टर्मिनोलॉजीज है आपको याद करनी ही पड़ेगी, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। नेक्स्ट यहाँ पर हम आते हैं मौर्यन पॉलिटी प्रोविंसेस पर। तो जो प्रोविंसेस थे, सेंट्रल प्रोविंस यहाँ पर मगध जो है वो हमें देखने को मिलता था, है ना, मगध सेंट्रल प्रोविंस। अब ऊपर अगर हम देखें तो नदन जो तक्षशिला है वो हमें देखने को मिलता था, यहाँ पर आप तक्षशिला जो है वो देख सकते हो। उसी के साथ ईस्टर्न साइड में अगर हम देखें तोशाली, ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता था ईस्टर्न साइड अगर हम देखते हैं तो। वेस्टर्न साइड अगर हम देखते हैं तो उज्जैन, यहाँ पर हमें उज्जैन जो है ये देखने को मिलता है। सदर्न में अगर हम देखें तो यहाँ पर जो कनकगिरी है ये देखने को मिलती है। तो इस तरीके से जो पूरा हमें ऊपर नीचे आजू बाजू पूरा इस तरीके से जो प्रोविंसेस है वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं मौर्यन पॉलिटी में। मौर्यन पॉलिटी का लॉ एंड ऑर्डर कैसा था? अब लॉ एंड ऑर्डर जो ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लॉ एंड ऑर्डर भी देखें तो आज के टाइम के जैसा ही हमें लॉ एंड ऑर्डर देखने को मिलता है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एंटी सोशल एलिमेंट, मतलब यहाँ पर क्या है, कंटकास, ठीक है, इसमें अगर हम देखें डिफरेंट काइंड्स ऑफ पनिशमेंट उनको दी जाती थी। जो भी यहाँ पर अच्छे तरीके से बर्ताव नहीं कर रहे हैं, बुरा व्यवहार कर रहे हैं, तो उनको यहाँ पर पनिशमेंट दी जाती थी।
फाइन भी लगाया जाता था जो आज भी लगाया जाता है। इम्प्रिजनमेंट, जेल भी भेजा जाता था, आज भी भेजा जाता है। उसी के साथ साथ म्यूटिलेशन जो है वो भी यहाँ पर होता था। डेथ सेंटेंस जो है काफी ज्यादा कॉमन थी। देखो अशोका जो है उसने नॉन वायलेंस जो है वो अपनाया था, लेकिन फिर भी डेथ सेंटेंस जो है ये काफी कॉमन हमें देखने को मिलती थी। उसी के साथ साथ टॉर्चर जो है ट्रूथ निकालने के लिए ये भी किया जाता था, आज भी किया जाता है ना, है ना। इससे तो कस्टडियल डेथ हमें बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। उसी के साथ सेंटेंस रिमिशन जो है ये भी देखने को मिलता था। पॉलिटी में जो प्रेसिडेंट है उसको रिमिशन का पावर है, याद आ रहा है ना, कम करना, तो ये भी वहां पर हमें देखने को मिलता था। अब जिसको भी डेथ पेनल्टी दी गई है उसको एडिशनल टाइम जो है वो दिया जाता था, जिनको भी कैपिटल पनिशमेंट डेथ सेंटेंस दी गई है, जिससे कि वो डोनेशन ऑफर करे, जिससे कि वो कुछ ऐसा करे जिससे कि उसको जो नेक्स्ट बर्थ है वो काफी अच्छा मिले, मतलब उसका जितना भी टाइम पीरियड बचा हुआ है उसमें अच्छे कर्म कर ले, जिससे कि मरने के बाद उसे अच्छी जो लाइफ है वो प्रदान हो। तो ये चीज हमें यहाँ पर देखने को मिलती थी। दूसरा अगर हम देखें तो लॉ एंड ऑर्डर जो है उसको मेंटेन करने के लिए बॉडीज भी हमें देखने को मिलती थी। धम्मा महामृता, यहाँ पर जो अनजस्ट इम्प्रिजनमेंट है उसके अगेंस्ट में स्टेप यहाँ पर लेते थे। जेल्स एंड जेल ऑफिशियल्स भी हमें देखने को मिलते थे। पुलिस स्टेशन जो है सभी प्रिंसिपल सेंटर्स में हमें देखने को मिलते थे। तो ये भी चीज आज भी हमें देखने को मिलती है। तो मतलब आप समझ सकते हो, कंपेरेटिवली पढ़ोगे आप तो आपको मौर्यन डायनेस्टी में याद रखने के लिए ज्यादा कुछ रहेगा नहीं, मतलब अपने आप ही आपका याद हो जाएगा। वही जस्टिस सिस्टम अगर देखें, जस्टिस कौन दे रहा है, तो देखिए पहले के जमाने में कैसा था, जब राजा थे ना, जब किंग थे, तो राजा बोले और दाढ़ी हाले, मतलब राजा जैसा बोलेगा वैसे लोगों की दाढ़ियाँ जो है वो हलना शुरू हो जाएगी, है ना। तो मतलब जैसा राजा बोलेगा वैसा ही होगा। तो इस तरीके जस्टिस सिस्टम अगर देखें तो राजा जो है वो सोर्स ऑफ सुप्रीम जस्टिस था। क्राइम्स बोलिए, जो भी मेंटेन करना है सबके लिए जो जस्टिस है वो देने वाला कौन, राजा जो है वो हमें देखने को मिलता था। और कोर्ट जो है वो हमें दो प्रकार के देखने को मिलते थे, सिविल कोर्ट्स और क्रिमिनल कोर्ट। आज भी हमें देखने को मिलते हैं सिविल कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट। मतलब अगर जमीन से अगर कोई प्रॉब्लम निकल कर आता है कि किसी की आपने टैक्स भरा नहीं है, जमीन हड़प ली है, तो सिविल कोर्ट में मसला जाएगा। अगर आपने किसी का मर्डर कर दिया है, किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, तो मैटर क्रिमिनल कोर्ट में जाएगा। सिविल अगर हम देखते हैं तो धर्मस्त्य ये होता है, और वही क्रिमिनल अगर हम देखते हैं तो उसे जो कांटक अशुद्धरा है ये कहा जाता है। तो इस तरीके से ये भी चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हमारे यहाँ पर अगर हम हायरार्की देखते हैं तो ऊपर हमें सुप्रीम कोर्ट देखने को मिलता है, फिर हाई कोर्ट देखने को मिलते हैं, फिर सबॉर्डिनेट कोर्ट देखने को मिलते हैं। उसी तरीके से सबॉर्डिनेट कोर्ट जो है प्रोविंशियल कैपिटल्स और डिस्ट्रिक्ट में अमात्यास के अंडर में हमें देखने को मिलते हैं। तो ये भी चीज एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं स्पाइस की, मतलब जो जासूसी करने वाले लोग हैं उनकी अगर हम बात करते हैं तो नाम क्या दिया गया है, ध्यान से देखिए क्या दिया गया है, गुदा पुरुषा, है ना। तो मतलब क्या है, यहाँ पर वो स्पाइस कर रहे हैं, यहाँ पर वो नजर रख रहे हैं, निगरानी रख रहे हैं। मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, वेल डेवलप्ड एस्पोनेज सिस्टम जो है, एस्पोनेज सिस्टम मतलब क्या, किसी पर निगरानी रखना, किसी पर जासूसी करना, ये वाली सिस्टम काफी ज्यादा डेवलप थी। लेकिन देखिए उस जमाने में क्या था, उस जमाने में जासूस लोगों को छोड़ना ही पड़ता था।
क्योंकि उस टाइम पर सोशल मीडिया था नहीं, उस टाइम पर फेसबुक था नहीं, उस टाइम पर व्हाट्सएप था नहीं कि न्यूज़ जो है वो स्प्रेड हो जाएगी कि कौन सा राजा क्या करने की कोशिश कर रहा है, कौन सी चीज़ क्या हो रहा है, हमको कोई धोखा दे रहा है या नहीं दे रहा है। उस टाइम पर जासूस को छोड़ते थे जिससे कि उनमें क्या हलचल चल रही है, दूसरे किंगडम में क्या चल रही है, या फिर हमारे किंगडम में अगर कोई हलचल चल रही है, कोई देश विरोधी काम करने की कोशिश कर रहा है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ से निकाली जा सके। तो ये जो जासूस है, ये दो तरीके के जासूस हमें देखने को मिलते थे। एक तो था संस्थाना मतलब स्टेशनरी, एक ही जगह पर स्टेशन। दूसरा था संचारी, मतलब ये था एक इधर उधर घूम के पूरी जासूसी। यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके से जासूसी कर रहे हैं, है ना। तो ये हमें जासूस दो तरीके के देखने को मिलते थे। तो ये भी नाम आपको आ सकता है कि ये दो जो है ये क्या थे, कौन थे, तो ये आपको पता रहना चाहिए, जासूस थे। एजेंट जो है इसमें हाउस होल्डर्स, मर्चेंट्स, डिसिप्लिन्स, है ना, ये सारे जो पेंशनर्स है, पॉइजनस गर्ल्स है, जिसे विष कन्या कहा जाता है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज निकल कर आती है चाणक्य के टाइम की। क्या हुआ था, चाणक्य ने क्या किया था कि जो धनानंद है उसको तो हराना था, है ना, तो चाणक्य ने एक बहुत ही जबरदस्त जो एक चाल है वो चली थी। उन्होंने क्या किया था, जो बच्चियां होती, जो लड़कियां होती है, उनको हल्का हल्का सा जो जहर होता है ना वो देना शुरू किया था। इंक्लूडिंग जो चंद्रगुप्त है उसको भी उन्होंने थोड़ा थोड़ा जहर जो है वो दिया करते थे, विष जो है वो दिया करते थे। अब उसकी वजह से क्या हुआ, उनकी जो बॉडी है उसके लिए काफी इम्यून हो चुकी थी। मतलब छोटा थोड़ा थोड़ा अगर एक साथ विष पी लो तो फिर तो मर ही जाएंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा विष जो है वो देते जाते थे, जिससे क्या हुआ कि वो अगर किसी को भी काटे उनके शरीर को कुछ नहीं होगा। इतना विष जो है वो अंदर डेवलप हो चुका था कि जो विष कन्याएं थी, जो बच्चियां थी, जो लड़कियां थी, अब वो बड़ी हो गई थी और वो अगर किसी को भी काटे तो काटने से विष जो है उस इंसान के अंदर चला जाएगा और वो मर जाएगा। ये हमें देखने को मिला था। तो ये विष कन्याएं जो है वो तैयार की थी, उसकी सेना तैयार की थी। फिर जो किंगडम है उसमें भेजा गया था अलग अलग जो लोग हैं उनको बहलाने फुसलाने के लिए, और विष कन्या उनको काट देती थी और वो मर जाता था। ये यहाँ पर चाल रची गई थी। और चंद्रगुप्त को जो है वो भी किया गया था कि अगर अगर चंद्रगुप्त फंस जाता है या फिर अगर कोई सांप से उसे मारने की कोशिश करता है या कुछ करता है तो उसके उसका कोई भी असर नहीं होगा। तो इतना जो दिमाग है वो चाणक्य यहाँ पर लगा देते। तो विष कन्या जो है ये भी हमें देखने को मिलती है। एम्बेसडर जो है यहाँ पर अपॉइंट किए जाते हैं फॉरेन कंट्रीज के लिए, वो भी यहाँ पर एक स्पाइस की तरह ही रहते थे, वो भी एक जासूस की तरह ही रहते थे। नए ऑफिसर जो है जिसे प्रतिवेदका जो है ये कहा जाता था, वो एम्प्लॉय किए जाते थे जिससे अशोका जो है उनको इन्फॉर्म रखे कि क्या हो रहा है ऑल अराउंड। तो ये भी नाम जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको पता रहना चाहिए। अब यहाँ पर हम मिलिट्री अगर देखते हैं तो मिलिट्री भी काफी ज्यादा वेल ऑर्गेनाइज थी, ठीक है। इसे कंट्रोल कौन करता था? सेनापति करता था। तो ये भी काफी प्रोमिनेंट क्वेश्चन जो है बन सकता है कि मिलिट्री को कौन करता था, लेकिन ये काफी आसान है, आपको तो इजीली आ जाएगा। तो काफी वेल ऑर्गेनाइज जो मिलिट्री थी, उसी के साथ साथ जो मेगस्थनीज है उसने मेंशन किया है six boards of five members, जो कि यहाँ पर सिक्स विंग्स जो है मिलिट्री के वो यहाँ पर पूरे के पूरे देखते थे।
हर एक विंग जो है वो यहाँ पर जो अध्यक्ष है, सुपरिटेंडेंट्स है, उनके कंट्रोल में था। तो ये भी पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैंने हाईलाइट भी किया है, जिससे कि पीडीएफ पढ़ते हुए आपको थोड़ा याद रहे कि हाँ भैया ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, नाम हमें याद रखने हैं। तो अगर हम ग्रीक के अनुसार देखते हैं तो मौर्यन आर्मी जो है six lakh infantry, thirty thousand cavalry, इतने ज्यादा लोग हमें देखने को मिल रहे थे। यहाँ पर आप देख सकते हो जो विंग्स थी, जो यहाँ पर हमने विंग्स देखी है, तो विंग्स कौन कौन से थे? तो हमें यहाँ पर elephants, navy, chariots, cavalry, infantry, transport and supply, ये विंग्स हमें देखने को मिलती थी। ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि मौर्यन डायनेस्टी में जो विंग्स है कौन कौन सी थी नीचे दिए गए में से, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। जो सैलरीज है वो पे की जाती थी, सैलरी जो है वो कैश में दी जाती थी। अब यहाँ से एक और चीज आपके दिमाग में आनी चाहिए कि भैया जब सैलरी पे हो रही है, ठीक है, आज की सरकार सैलरी देती है, है ना, और उस टाइम पर ऐसा था कि इतना डर भी रहता था कि स्टैंडिंग आर्मी रखनी पड़ती थी। तो अब जब यहाँ पर स्टैंडिंग आर्मी रखनी है तो फिर उनको कैश देना है, उनको सैलरी प्रोवाइड करना है, जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनको सैलरी प्रोवाइड करना है। तो मतलब क्या है, मतलब किंगडम के पास पैसा तो आना चाहिए ना। किंगडम के पास पैसा कैसा आएगा? तो उसका एक रेवेन्यू सिस्टम भी अच्छा खासा बना हुआ था, और रेवेन्यू सिस्टम आज के टाइम का हमारे जैसा देखने को मिलता है, है ना, या फिर हम बोल सकते हैं कि उस टाइम पर जो था आज हमारा शायद उनके जैसा है, तो इस तरीके से भी हम बोल सकते हैं। अब यहाँ पर सिक्स विंग्स जो है मिलिट्री के, देखिए मैंने फोटो जानबूझ के डाला है जिससे कि आपको याद रहे पूरा का पूरा, है ना, ये जो सिक्स विंग्स मैंने आपको अभी बताए थे। अब यहाँ पर अगर आप देखो कि बाकी फंक्शनरीज जो है, सेंसस ऑफिसर्स भी होते थे। सेंसस मतलब कितने लोग हैं कितने नहीं, आज भी होता है ना, हर दस साल में हमें सेंसस जो है वो देखने को मिलता है कि कितनी पॉपुलेशन बढ़ी है कितनी नहीं बढ़ी है, कौन कौन से लोग हैं कौन से नहीं है। तो ये सेंसस ऑफिसर्स भी देखने को मिलते थे। अब आप सोचोगे यार उस टाइम पर काय को सेंसस की जरूरत क्या पड़ती थी? सेंसस ये रेगुलर एक्सरसाइज थी, मतलब यहाँ पर ये परमानेंट इंस्टीट्यूशन के तौर पर हमें देखने को मिलती थी। ये विलेजेस में कंडक्ट की जाती थी विलेज ऑफिशियल्स के द्वारा, टाउन्स में भी कंडक्ट किया जाता था नगरिका के द्वारा जो इनके अंडर में आता था। उसी के साथ साथ जो फार्मर्स का डाटा है, कैटल्स है, ट्रेडर्स है, काउहर्ड्स है, कास्ट एंड ऑक्यूपेशंस है, डेथ एंड बर्थ है, ये सब रिकॉर्ड किए जाते थे। सोचिए आज भी ये चीज की जाती है तो कितनी सारी चीजें मौर्य डायनेस्टी में आज की हो रही थी। डाटा जो कलेक्ट किया जा रहा है वो क्रॉस चेक किया जाता था जो जासूस भेजे गए हैं उनके द्वारा। तो ये देखिए, मतलब कोई पैसा खा रहा है क्या, किसी ने जबरदस्ती कुछ डाटा अलग गलत लिख दिया है क्या, तो ये क्रॉस चेक भी किया जाता था जासूसों के द्वारा। सेंसस जो है ये क्यों किया जाता था, जिससे कि प्रॉपर टैक्स जो है वो लेवी किया जा सके कि वह कितने लोग आए हैं कितने नहीं आए हैं, जो पॉपुलेशन है उनकी मूवमेंट पर ध्यान रखा जा सके, फॉरेन और इंडिजीनियस, मतलब कि यहाँ से लोग बाहर कितने जा रहे हैं, बाहर से लोग यहाँ पर जबरदस्ती आकर बस रहे हैं क्या, जिससे कि यहाँ के जो लोग हैं उनकी रिसोर्सेज पर कुछ खतरा आ जाए या फिर हमारे किंगडम पर कुछ खतरा आ जाए, हमारे सोवरेनिटी पर कुछ खतरा आ जाए। तो ये सारी चीजें यहाँ पर देखी जाती थी। आप समझ रहे हो कितनी मतलब जबरदस्त यार, खतरनाक ही।
उसी के साथ साथ जो प्रॉपर हॉस्पिटल्स है और उसी के साथ साथ जो डॉक्टर्स है, डॉक्टर्स को क्या नाम दिया गया था? बेशक। तो ये देखिए नाम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये जो है ये भी अपॉइंट किए जाते थे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आज हम भी नहीं कर पाए हैं वो कहते हैं ट्रीटमेंट जो है वो फ्री थी यूनिवर्सली। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, मतलब आज भी हम ये चीज नहीं कर पाए यार कि ट्रीटमेंट जो है फ्री थी। भैया तुमको ट्रीटमेंट के पैसे नहीं लगेंगे, तुम्हारे जो लाइफ है आर्टिकल इक्कीस तब से चलता आ रहा है, तुम्हारी जिंदगी जो है डिग्निफाइड लाइफ जीने का तुमको अधिकार है और इसीलिए तुमको ट्रीटमेंट के पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे, ठीक है। फूड अडल्ट्रेशन जो होता है वो पनिशेबल ऑफेंस था जिसे डेथ सेंटेंस दी जाती थी। फूड अडल्ट्रेशन मतलब क्या है? जो खाना होता है उसको कॉन्टेमिनेशन करना, अगर कोई करने की कोशिश करता है तो उसको पनिशमेंट होती है डेथ सेंटेंस तक कि मैं मर जा, तो दूसरों को मारने की कोशिश कर रहा है ना खुद मर जा। तो ये चीज हमें यहाँ पर देखने को मिलती थी। अब इकोनॉमी की हम बात करते हैं। इकोनॉमी मैंने आपको कहा कि जब इतने सारे सैलरीज देना है, जब ट्रीटमेंट यहाँ पर फ्री हो रही है, तो ये सब खर्चा हो रहा है, तो ये खर्चा निकालने के लिए इकोनॉमी चलती कैसे थी? तो इकोनॉमी में सेम उसी तरीके से आज हमारे यहाँ पर देखने को मिलता है रिसीट्स एंड एक्सपेंडिचर। सरकार के पास कुछ पैसा आ रहा है, सरकार खर्च कर रही है, है ना। अब यहाँ पर भी वो सिस्टम जो है हमें देखने को मिलती है, बजट जो है वो प्रिपेयर किया जाता है। आज भी हमारे यहाँ पर किया जाता है ना एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो यहाँ पर क्या है, रिसीट्स मतलब सरकार के पास कहाँ से पैसा आ रहा है, एक्सपेंडिचर सरकार जो है कहाँ कहाँ पर खर्च कर रही है। तो जब रिसीट्स की हम बात करते हैं तो तीन तरीके की रिसीट्स हमें देखने को मिलती है, मतलब तीन तरीकों से पैसा आता था सरकार के पास। टैक्स के जरिए आता था, ट्रिब्यूट्स के जरिए आता था और ट्रेड के जरिए आता था। ट्रेड अगर हम देखें तो इंटरनल ट्रेड और फॉरेन ट्रेड दोनों ट्रेड चलते थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट सब चलता था, इंटरनल ट्रेड जो है वो भी चलता था, पूरा भारत ही उनके अंडर में था, तो ट्रेड अच्छा खासा चलता था, ठीक है, उससे भी इनको पैसा आ रहा है। उसी के साथ साथ जो टैक्सेस है, टैक्सेस दो तरीके के थे, एक तो क्या था भागा मतलब लैंड टैक्स था, और बाकी भी टैक्सेस देखने को मिलते थे। आज हमारे यहाँ पर आप बोल सकते हो जो इनडायरेक्ट टैक्सेस है, डायरेक्ट टैक्सेस है, है ना, ये सब देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर क्या था, जो ट्रिब्यूट है वो भी दिया जाता था, जिसे यहाँ पर बाली कहते थे, लैंड ट्रिब्यूट दिया जाता था। वॉलेंट्री गिफ्ट जो है वो भी इनको मिला करते थे, तो ये भी चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ पर अगर आप देखोगे भागा one six to one fourth of the produce जो है वो यहाँ पर देना पड़ता था। मोर प्रोडक्टिव लैंड और इरिगेटेड लैंड जो है ये ज्यादा टैक्स इन्वाइट करते हैं, ज्यादा टैक्स उनको मिलता था। उसी के साथ साथ बाकी टैक्सेस अगर हम देखें तो हिरण्या टैक्स जो है कैश एंड गोल्ड पे करना, जो यहाँ पर टैक्स जो है एनिमल हस्बेंड्री के लिए जिसे क्या कहा जाता है पिंडकारा, ये यहाँ पर पे करना, शॉप टैक्स बोलिए, फेरी टैक्स बोलिए, फी एंड फाइन्स बोलिए, ये सारी चीजों से भी तो सरकार के पास पैसा आता था। और इसमें जब सीधा डेथ पेनल्टी दे सकते हैं तो यहाँ पर करप्शन जो है होता होगा, लेकिन क्या बता सकते हैं उसके बारे में हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन यहाँ पर इस तरीके से पैसा जो है वो आता था।
उसी के साथ साथ एक्सपेंडिचर अगर हम देखते हैं, खर्च अगर हम देखते हैं, तो यहाँ पर रॉयल पैलेस मेंटेन करना, मेंबर्स, मिनिस्टर्स इनको मेंटेन करना, आर्मी को मेंटेन करना, गवर्नमेंट सर्वेंट्स को मेंटेन करना, पब्लिक वर्क मेंटेन करना, गरीबों को फ्री में जो देना है उसके लिए रिलीजियस बोलिए, पब्लिक वेलफेयर जो है ये मेन उनका खर्चा जो है वो हमें देखने को मिलता था। तो इस तरीके से जो एक्सपेंडिचर है वो यहाँ पर देखने को मिलता था। तो देखिए सिस्टमेटिक तरीके से मैंने यहाँ पर आपके लिए लेकर आया हूँ, जिससे कि आपके नजरों में बैठ जाएगा, आपके नजरों में बैठ जाएगा और फिर जब आप एग्जाम दोगे आपको ये स्लाइड जो आंखों के सामने अपने आप दिखाई देगी, नजर आएगी। तो रिवीजन इसी से कीजिए, बहुत जबरदस्त तरीके से बनाई गई है। अशोका एडिक्ट जो है उसने कहा है कि लुम्बिनी जो है उसे एग्जाम कर दिया गया था बाली और भागा से। जो यहाँ पर भागा है लैंड टैक्स और बाली है, इससे उसको निकाल दिया गया था, ठीक है। फॉरेन ट्रेड की जब हम बात करते हैं, क्योंकि ये भी इकोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ना, ट्रेड अगर हम देखें तो लैंड रूट और सी रूट दोनों यहाँ पर इंक्लूडेड थे और इसे ही क्या कहा जाता है, वनी पट्टा, ठीक है, वनिक पट्टा जो है ये कहा जाता है। अब यहाँ पर लैंड और सी दोनों भी यहाँ पर प्रिवेलेंट थे, दोनों जगह से यहाँ पर ट्रेडिंग होती थी। तो अगर आपको ऐसा क्वेश्चन आए मौर्यन एम्पायर में सिर्फ लैंड रूट जो है उससे ही ट्रेडिंग जो है हमें देखने को मिलती थी, तो गलत रहेगा, दोनों यहाँ पर होते थे। पासपोर्ट काइंड्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स, इससे पूरा रेगुलेट किया जाता था। इंडिगो, कॉटन, सिल्क ये ट्रेड किए जाते थे, ठीक है, प्रॉपरली ट्रेड किए जाते थे। उसी के साथ मौर्यन इकोनॉमी जो है वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इकोनॉमी में से एक थी और करेंसी जो है मौर्यन की वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट होती थी। आज अगर हम देखें जैसे यू एस ए का डॉलर है, है ना, तो ये क्या होता है, वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट किया जाता है। उसी तरीके से मौर्यन एम्पायर जो है उसकी इकोनॉमी आप सोचिए, मतलब ये गर्व की बात है भारत के लिए कि भारत में जो एक किंगडम था मौर्यन डायनेस्टी, मौर्यन एम्पायर, उसका जो उसकी जो इकोनॉमी थी, उसकी जो करेंसी थी वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेड थी, हर जगह लोग एक्सेप्ट किया करते थे और मेन करेंसी में गिनी जाती थी उस टाइम की। ट्रेड रूट जो है उसे यहाँ पर वनिक पट्टा जो है ये कहा जाता था, जैसा अभी मैंने आपको यहाँ पर बताया है। अब यहाँ पर अगर हम डिपार्टमेंट देखते हैं तो अलग अलग डिपार्टमेंट देखने को मिलते थे, है ना, कंट्रोल करने के लिए। रेवेन्यू डिपार्टमेंट बोलिए, department of commerce and industry बोलिए, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट बोलिए। रेवेन्यू डिपार्टमेंट अगर हम देखें तो चीफ ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट कौन था, समहर्ता, ये हमें देखने को मिलता था। अगर हम department of commerce and industry देखते हैं, मतलब यहाँ पर रिटेल को कंट्रोल करना, होलसेल प्राइस को, गुड्स की जो होती है उसको कंट्रोल करना, आज भी हम कंट्रोल करते हैं ना, हमें यहाँ पर C P I, W P I ये देखने को मिलता है, wholesale price index, consumer price index, है ना, ये सारे हम इकोनॉमी की इसमें पढ़ने वाले हैं। तो ये जो है, जो यहाँ पर क्या होता है, अध्यक्ष, तो इसके द्वारा यहाँ पर कंट्रोल जो है वो किया जाता है, सारी चीजें ये कंट्रोल किया करता था। ट्रांसपोर्ट अगर हम देखें तो यहाँ पर सेपरेट डिपार्टमेंट था रोड का, है ना, जहाँ पर ट्रक रोड मैनेज किया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ रोड के द्वारा, तो ये ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट भी हमें देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ जब हम यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर कैटल ट्रैक्स बोलिए, यहाँ पर पेडिस्ट्रियन जो यहाँ पर सड़क पर लोग चल रहे हैं, कैरियर्स बोलिए, बाकी ट्रैफिक जो है ये काफ़ी डिफरेंट था। और उसी के साथ ट्री जो है प्लांट किए जाते थे रोड के दोनों ही साइड पर। आज भी हमें देखने को मिलता है रोड के इस साइड भी झाड़ होते हैं, इस साइड भी पेड़ होते हैं, तो इसी तरीके से हमें देखने को मिलते थे।
इंस जो है वो कंस्ट्रक्ट किए जाते थे अलोंग the road side, मतलब जहाँ पर रुकने की व्यवस्था हो, जहाँ पर आप रुक सकते हो, विश्राम ले सकते हो, ठीक है। नर्सरीज जो है, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटीज जो है, वेल्स, कैनल्स, ये भी यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है, आज भी प्रोवाइड किया जाता है। आप सोचिए कितना सिमिलर था यार, मतलब सोचिए आपकी आज हम बोलते हैं यार डेवलपमेंट डेवलपमेंट, यार क्या डेवलपमेंट थी उस टाइम पर, देखो ना सब तो हमारे जैसा देखने को मिल रहा है। सोशल लाइफ की जब हम बात करते हैं तो सोशल लाइफ में भी वेल डेवलप्ड कास्ट सिस्टम हमें देखने को मिल रही थी, एग्जिस्टेड था मेगस्थनीज के अकॉर्डिंग, एक वेल स्टैब्लिश्ड कास्ट सिस्टम थी। यहाँ पर सेवन कास्ट जो है वो देखने को मिल रहे थे, मतलब यहाँ पर फिलोसॉफर्स थे जो Brahmans, farmers, soldiers, herdsman, craftsman, magistrates and soldiers, तो इस तरीके से हमें यहाँ पर देखने को मिलते थे। उसी के साथ साथ कास्ट सिस्टम जो है वो बेस्ड थी ऑक्यूपेशन पर रेदर देन बर्थ। देखिए यहाँ पर क्या हुआ था, अर्ली वैदिक पीरियड याद कीजिए, अर्ली वैदिक पीरियड जो वर्ण सिस्टम है वो आई थी, ब्राह्मण्स, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और ये पहले रिजिड नहीं थी, मतलब जो जैसा काम कर रहा है उसके हिसाब से वो वर्ण में चल जाता था। लेकिन लेटर वैदिक पीरियड में ये ज्यादा रिजिड हो चुकी थी, स्ट्रिक्ट हो चुकी थी, है ना, और जो महिलाएं हैं उनकी कंडीशन भी डिग्रेड हो चुकी थी। लेकिन यहाँ पर आप देखिए जो कास्ट सिस्टम है ये ऑक्यूपेशन पर बेस्ड थी, यहाँ पर वर्ण सिस्टम नहीं, कास्ट सिस्टम जो है ये ऑक्यूपेशन पर बेस्ड थी रेदर देन बर्थ। तो मतलब अगर आप ज्ञान दे रहे हो, अगर आप फिलोसोफर बन रहे हो तो आप ब्राह्मण कहलाओगे, है ना। उसी के साथ स्लेवरी देखने को नहीं मिलती थी, अगर कोई ऐसे काम कर रहा है दास जैसा तो खुद के इससे वो करता था। पॉलीगैमी जो है ये रॉयल क्लासेस में ही थी। पॉलीगैमी मतलब क्या है, एक राजा है उसकी कई सारी रानियां हैं, तो ये हमें रॉयल क्लासेस में ही देखने को मिलता था। विमेन जो है उनकी property in the form of स्त्रीधन ये देखने को मिलता था। यहाँ पर जो शादी होती थी तो उसकी गिफ्ट के तौर पर स्त्रीधन दिया जाता था, ठीक है। तो ये हमें देखने को, यही फिर रिजिड हो के जो हुंडा सिस्टम है वो बढ़ गई होगी। विमेन जो है उनको हाई स्टेटस जो है वो मिलता था। मौर्यन डायनेस्टी में अगर आप देखोगे उनको एज असिस्टेंट अपॉइंट किया जाता था, बॉडीगार्ड्स ऑफ the king. तो ये देखिए आप विमेन की कंडीशन जो है यहाँ पर अच्छी हमें देखने को मिल रही थी। अब हम बात करते हैं डिक्लाइन की, कि क्यों डिक्लाइन जो है वो मौर्यन डायनेस्टी का हुआ होगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे अशोका का जो प्रो बुद्धिस्ट पॉलिसी थी, प्रो बुद्धिस्ट पॉलिसी होने की वजह से क्या हुआ कि उसने भैया मेरे को लड़ाई तो लड़नी नहीं है, मुझे पीस शांति ही रखनी है, है ना। उसी के साथ साथ फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो भी हमें देखने को मिल रहे थे। ऑपरेसिव रूल जो है ब्यूरोक्रेट्स का वो भी हमें देखने को मिल रहा था। जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है जहां से बहुत लोग जो है अटैक करते हैं उसे निग्लेक्ट जो है वो कर दिया गया था। उसी के साथ साथ नया नॉलेज यहाँ पर हमें अलग अलग मटेरियल्स का देखने को मिल रहा था। नॉन वायलेंस पॉलिसी जैसा मैंने आपको कहा, नॉन वायलेंस पॉलिसी अशोका ने अपनाई थी, वो भी हो गया था। जो सक्सेसर्स है अशोका के वो काफी वीक थे, एडमिनिस्ट्रेशन अब्यूज देखने को मिल रहा था। अशोका का डेथ हो गया था जिसके बाद वीक सक्सेसर थे और फिर वो डायनेस्टी चली नहीं पाई। तो ये कुछ कॉजेस हमें देखने को मिलते हैं। तो ये आप ध्यान में रखिए, ये सीक्वेंस मैंने इसलिए लगाया है कि आपको याद रहे। अब एक एक करके हम यहाँ पर जानते हैं कि सबसे पहले तो हमने देखा अशोका जो है उसकी प्रो बुद्धिस्ट पॉलिसी थी, है ना। और उसी के साथ साथ क्या था, प्रो बुद्धिस्ट पॉलिसी होने की वजह से जो ब्राह्मण्स है वो थोड़ा उससे नाराज होना शुरू हो गए थे, क्योंकि ब्राह्मण जो उनका दबदबा था ना, पूजा करानी है ब्राह्मण्स आएंगे, है ना। अगर आपको जो ये होता है, क्या बोलते हैं उसको, हम जो चढ़ाते हैं, सेक्रीफाइस चढ़ाते हैं, तो वो भी ब्राह्मण जो है उनको उससे पैसा मिलता था, है ना। तो ये क्या था, ब्राह्मण को एक बहुत ही उच्च दर्जा दिया गया था। लेकिन क्या हुआ, ये प्रो बुद्धिस्ट होने की वजह से ब्राह्मण जो है उनको बिल्कुल अच्छा ही लगा, उनको लगा यार ये हमारे पेट पे लात मार रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो किलिंग है बर्ड्स की, एनिमल्स की, वो यहाँ पर खत्म कर दिए गए थे, रिचुअल्स खत्म कर दिए गए थे। एंटी सेक्रीफाइस एटीट्यूड जो है उसने यहाँ पर ब्राह्मण्स के इनकम को काफी अफेक्ट किया था। तो अब यहाँ पर ब्राह्मण्स को पता चल गया था भैया गलत तो हो रहा है, है ना। जो एडिक्ट्स है, जो हमने एडिक्ट्स फर्स्ट पार्ट में देखे थे, ये प्रकृत में लिखे गए, ब्राह्मणिकल लैंग्वेज संस्कृत जो है उसमें नहीं। तो क्या हुआ कि ब्राह्मण जो है उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, और इसीलिए जो इनके बाद डायनेस्टी आती है उन्होंने ब्राह्मण्स को वर्चस्व देना शुरू किया। तो ब्राह्मण्स ने क्या किया कि यहाँ पर उनका साथ देना जो है वो शुरू कर दिया था। तो ये भी चीज हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। अपॉइंटेड राजुकास, है ना, गवर्न करने के लिए, तो ये हमें यहाँ पर देखने को मिला था, ठीक है। और ब्राह्मण जो उनको ये डर लग रहा था कि उनका इंपॉर्टेंस जो है वो चला जाएगा, इसलिए जो शुंगा डायनेस्टी, शुंगा रूल आया था, उन्होंने ब्राह्मण्स को पेट्रोनेज किया और इसीलिए यहाँ पर क्या किया उन्होंने, उन्होंने उनका साथ दिया था। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर हम देखें फाइनेंशियल क्राइसिस जो है, फाइनेंशियल क्राइसिस, एनॉर्मस एक्सपेंडिचर जो है आर्मी और ब्यूरोक्रेसी पर हो रहा था, क्योंकि अगर आप देखोगे बाकी तो कुछ खर्चा था ही नहीं, इनकी इतने सारे लोग हैं, ब्यूरोक्रेसी है, खर्चा ही खर्चा हो रहा है, है ना। जो बुद्धिस्ट लोग है, रॉयल ट्रेजरी है, वो एम्प्टी होती जा रही थी, क्योंकि उनको डोनेशन पे डोनेशन जा रहा था कि हाँ भैया तुम प्रचार करो, तुम बुद्धिज्म का यहाँ प्रचार करो, उस देश में जाओ, उस देश में जाओ, श्रीलंका में जाओ, वहां जाओ। तो उसकी वजह से क्या ट्रेजरी जो है खत्म होती जा रही थी। टुवर्ड्स the end इतनी खराब नौबत आ गई थी कि उनके जो कॉइन्स थे ना, जो दुनिया भर में चलते थे, आप सोचिए जो कॉइन, जो करेंसी दुनिया भर में चलती थी, उसको ही मेल्ट कर करके उनको अपने एक्सपेंसेस जो है वो चलाने पड़ रहे थे। क्या अवस्था हो गई थी। उसी के साथ साथ जो ब्यूरोक्रेसी है उसकी ऑपरेसिव रूल हमें देखने को मिल रहा था, मतलब काफी सारे मेजर्स लिए गए थे, लाइक रोटेशन ऑफ ऑफिसेज, यहाँ पर स्पाइस जो उनको डिप्लॉय करना है, कुछ कुछ हरकतें कर रहा है क्या, है ना। लेकिन यहाँ पर एक्सप्लॉइटेटिव नेचर जो है उनका वो चेक नहीं कर पाए, एक्सप्लॉइटेशन बहुत ज्यादा हो रहा था। हेल्दी एम्पायर यहाँ पर सफर होना शुरू हो गया था, क्योंकि करप्ट जो अमात्याज है वो आ चुके थे, मतलब करप्शन जो है ये यहाँ पर बढ़ता जा रहा था। उसी के साथ साथ यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर जो है उसको निग्लेक्ट कर दिया गया था। मतलब यहाँ पर क्या हुआ, इधर साइड से जो लोग आ रहे थे, अफगानिस्तान साइड बोलिए, उधर से जो लोग आ रहे थे उनकी तरफ ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया, उसको काफी वीक जो है वो रखा गया था, है ना। अशोका जो है प्राइमरीली प्री ऑक्यूपाइड था अपनी मिशनरी एक्टिविटी में कि भाई बुद्धिज्म को स्प्रेड करना है, स्प्रेड करना है। इससे जो वल्नरेबल पैसेज था नॉर्थ वेस्ट का, जहां से बाकी लोग हमला कर सकते थे, उस पर ध्यान ही नहीं दिया गया, है ना। उसी के साथ साथ यहाँ पर फ्रंटियर को रोकने के लिए भी कोई प्रिवेंटिव मेजर्स नहीं लिए गए। न्यू नॉलेज, नया नॉलेज यहाँ पर आ गया था, जैसे कि आयरन है, टूल्स बनाना, वेपन्स बनाना, जिससे कि बाकी जो किंगडम है उनके पास भी वर्चस्व आ गया था, उन्होंने भी यहाँ पर अब इमर्ज होना शुरू हो गए थे कि भाई हाँ हम यहाँ पर बना रहे हैं। अशोका की जो पॉलिसी नॉन वायलेंस की है ना, उससे जो फाइटिंग स्पिरिट था जो सोल्जर्स थे उनमें वो चला गया था कि यार क्या हमारा राजा ही तो नहीं लड़ रहा, नॉन वायलेंस बोल रहा है, हम क्या लड़ लेंगे फिर, हम क्या लड़ लेंगे, तो इसलिए हम नहीं लड़ते अब, ऐसा हो गया था, है ना। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। उसी के बाद वीक सक्सेसर्स, जो अशोका है उसके बाद वीक सक्सेसर्स हमें देखने को मिले, हैंडल ही नहीं कर पाए। और एडमिनिस्ट्रेटिव अब्यूज जो है अशोका रीजन में वो देखने को मिला। और अशोका की जब डेथ हो गई उसके बाद यहाँ पर जो मौर्यन टेरिटरी है पार्टीशन उसका हो गया था। हमने देखा था ना लास्ट पार्ट में पार्टीशन हो गया था, दो पार्ट्स में हो गया था, ईस्ट एंड वेस्ट। तो ये चीज यहाँ पर हो गई थी। वेस्टर्न पार्ट जो है वो तो फटाक से जो फॉरेन इन्वेजन है उसमें चला गया था, ईस्टर्न पार्ट जो है फिर उसके बाद जो दूसरी डायनेस्टी वो कैप्चर कर लेती है। तो इस तरीके से कॉजेस ऑफ डिक्लाइन जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। अब हम आते हैं सिग्निफिकेंस पे। जो मौर्यन डायनेस्टी उसका सिग्निफिकेंस क्या रहा है, मेंस पर्सपेक्टिव से जो चीजें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्यों डिक्लाइन हुआ, सिग्निफिकेंस क्या रहा है। इसमें हमें सोशल सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है, एडमिनिस्ट्रेटिव सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है, इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है और जियोग्राफिकल सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है। तो जब हम सिग्निफिकेंस की बात करते हैं, रैपिड डेवलपमेंट, ये कौन सा सिग्निफिकेंस है? Social significance. Rapid development जो है मटेरियल कल्चर का हुआ है ना। यहाँ पर मटेरियल कल्चर में burn bricks, iron tools, weapons, ये सारी चीजें हमें देखने को मिलती है। अशोका ने यहाँ पर एक इंटीमेट कॉन्टेक्ट जो है ट्राइबल्स के साथ वो यहाँ पर मेंटेन किया थ्रू धम्मा, ठीक है। उसी के साथ साथ डेलिबरेटिव और सिस्टमेटिक पॉलिसी जो है संस्कृति संक्रमण की, वो भी यहाँ पर उसने की। भैया आओ आओ आओ, यहाँ पर कैसा है, सब है साथ में रहो। उसकी जो पॉलिसी थी काफी सक्सेसफुल पॉलिसी रही है कि यहाँ पर जो हायर कल्चर है, इवन फिशरमैन, हंटर, ये भी धम्मा जो है वो प्रैक्टिस कर रहे थे, है ना। तो ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उन्होंने जो सेटल्ड एग्रीकल्चर है वो भी अडॉप्ट किया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, मौर्यन जो है ये फर्स्ट थे जिन्होंने रिंग वेल जो है गैंगेटिक रीजन में कंस्ट्रक्ट किया था। यहाँ पर आप देखते हो रिंग वेल्स। उसी के साथ साथ नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो हमें एडमिनिस्ट्रेटिव सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है। मौर्यन एम्पायर जो है इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर एडमिनिस्ट्रेशन का देखने को मिला। किंग जो है गाइड किया जाता था लॉ के जरिए, है ना। धर्म शास्त्र ये सब हमें देखने को मिलते थे। कस्टम जो थे काफी ज्यादा अच्छे खासे थे। First time in the history हमें स्ट्रक्चर्ड जस्टिस सिस्टम देखने को मिल रही थी, प्रॉपर जस्टिस सिस्टम कि अगर किसी का गुनाह है तो क्या मिलेगा, क्या होगा, ये सारी प्रॉपर सिस्टम थी। उसी के साथ साथ हमें Ancient History जब हम देखते हैं तो जितने ऑफिसर्स मौर्यन एज में थे ना, उतने ऑफिसर्स हमें और कहीं देखने को नहीं। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर हमने देखा था, इन सबको सैलरी देने में तो लग गई थी उन लोगों की, है ना। थर्टी फोर सेपरेट डिपार्टमेंट्स थे, हर डिपार्टमेंट जो है ब्यूरोक्रेट के द्वारा हेड किया जा रहा था। तो सोचिए जब बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, रेवेन्यू क्रंच होता है, समझ लीजिएगा। एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो है बैक की जा रही थी एलाबोरेट स्पाइंग के द्वारा। फिर उसके बाद ज्योग्राफिकल अगर हम देखते हैं, फर्स्ट किंगडम था जिसने पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो है एक्सेप्ट फार साउथ, ये वाला जो पोर्शन है ये छोड़कर बाकी पूरा जो है ये यहाँ पर हमें मौर्यन एम्पायर के कंट्रोल में देखने को मिलता है। ये जो एम्पायर है स्ट्रेच हो रहा था Khandar in the west, Himalaya in the north और कावेरी इन the south. तो आप समझ सकते हो कितना बड़ा एम्पायर था।
उसी के साथ साथ जो रूल था वो यहाँ पर इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन था from the use of wood to stone. अब यहाँ पर ये ट्रांजिशन हमें देखने को मिल रहा था। New occupation in the form of stone masonry ये इंट्रोड्यूस किया गया था। हाईली टेक्निकल स्किल्स हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे थे आर्टिसंस के, पॉलिशिंग स्टूल पिलर्स जो स्टोन पिलर्स है। इंटरनल और एक्सटर्नल ट्रेड जो है फ्लरिश होता हुआ हमें देखने को मिल रहा था। पंच मार्क कॉइन जो है इशू किए गए थे, ठीक है, हिल्स, ट्रीज, फिश ये सब के मार्क के साथ। और जो वर्जिन सॉइल है उसको अंडर कल्टीवेशन जो है लाया गया था। कौटिल्य ने एडवाइस किया था कि यहाँ पर नए पेजेंट जो है विथ रिमिशन यहाँ पर इन टैक्सेस यहाँ पर प्रोवाइड किए जाए, सीड्स सब ये उनको सप्लाई किया जाए, जिससे कि क्या हो कि वो अच्छा खासा अनाज, उनको पता था कि भैया सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, फार्मर है, है ना, वो सिर्फ पॉलिटिकल गेन के लिए नहीं चाहिए, एक्चुअल में उनके लिए कुछ करना है हमें। ये चीज़ वहाँ पर हमें देखने को मिल रही थी। तो ये सिग्निफिकेंस जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा मौर्यन एम्पायर जो है वो खत्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि पूरा मौर्यन एम्पायर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी डिटेल में हमने जानने की कोशिश की है। नेक्स्ट इसमें हम नेक्स्ट डायनेस्टी के साथ मिलते हैं। जय हिंद।